Hello everyone, welcome you all at Lokesh sir unlimited study zone. सभी का स्वागत है इस प्यारे से चैनल पे और चल रही है मैथ्स बूस्टर क्लासेस, जिसमें हम देखेंगे कुछ इंपॉर्टेंट कंसेप्ट, इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस जो कि खास आपके यूपीटी टीजीटी एग्जामिनेशन में, पीजीटी एग्जामिनेशन में आपके पूछे गए हैं। क्वेश्चन का लेवल थोड़ा सा डिफिकल्ट लगेगा, इसलिए आप लोग को पहले से ही मैं बता देता हूं कि यहाँ पर जो क्वेश्चन होने वाले हैं थोड़े से हाई लेवल के रहेंगे और इनमें मेहनत लगेगी। तो आइए स्टार्ट करते हैं। तो देखिए पहला क्वेश्चन आपके सामने है, अच्छा क्वेश्चन है ये। क्या कहा गया इस क्वेश्चन में? इस क्वेश्चन में ये कहा गया है कि f x equals to cos pi square x and pi square का ग्रेटेस्ट इंटीजर है plus cos of minus pi square x where x stands for the greatest integer less than और equal to x then the value of the f pi by two. मतलब यहां पर आपसे फंक्शन की एफ पाई बाई टू पर वैल्यू पूछी गई है। तो सबसे पहले देखिए हम क्या करते हैं कि फंक्शन के पाई स्क्वायर को ग्रेटेस्ट इंटीजर को हम सॉल्व कर लेते हैं। तो देखिए आपके पास जो पाई स्क्वायर आता है वो कितना आता है, पाई होता है 3.14, तो पाई स्क्वायर की वैल्यू 9.3 होती है जो कि 9 में ब्रेक होगी। और अगर आप बात करते हैं माइनस पाई स्क्वायर की, माइनस पाई स्क्वायर का greatest integer that is equal to minus nine point three और इसका जो ग्रेटेस्ट इंटीजर है माइनस टेन पे ब्रेक होगा। तो आइए पुट कर देते हैं। तो cos of pi square x और cos of minus pi square x, तो ये बन जाएगा नाइन एक्स और ये बन जाएगा minus ten x and cos nine x plus cos ten x. अब x की value pi by two put कर दीजिए यहाँ पे, तो x की वैल्यू जैसे ही आप पाई बाई टू पुट करते हैं तो यहाँ पे आपके पास एक आ जाएगा नाइन पाई बाई टू और एक आ जाएगा टेन पाई बाई टू। आप जानते हैं कि ऑड पाई बाई टू की वैल्यू जीरो होती है एंड कॉस फाइव पाई आ चुका है एंड फाइव पाई निकाला जा सकता है माइनस वन की power five that is equal to minus one. तो इसका करेक्ट आंसर है minus one, option number D. चलिए अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। देखिए क्वेश्चन देख करके आपको कुछ फनी महसूस हो रहा होगा। ऊपर लिखा गया फ्री वाईफाई और जो फ्री वाईफाई है वो इसका पासवर्ड है। आपके पास में इसका क्या है, पासवर्ड है। तो देखिए क्वेश्चन को देख करके लग रहा है कि बहुत ज़्यादा डेंजरस क्वेश्चन है, बट आपको करना क्या है। देखिए इस क्वेश्चन में दो पार्ट हैं। इस क्वेश्चन में फोर माइनस एक्स स्क्वायर है और x cube plus cos x one by two four minus x square है। तो सबसे पहले हम देखिए कैसे करेंगे इस क्वेश्चन को। हम यदि इसमें लिमिट लगाते हैं, इस क्वेश्चन में स्टैंडर्ड यहाँ पे लिमिट हमारे पास कितनी दी गई है, टू से लेके माइनस टू, ओके। तो हम यदि इसमें फॉर्मूला लगा देते हैं देखिए, तो ये क्वेश्चन बहुत आसान हो जाता है। माइनस टू से लेकर के two x cube cos x by two plus one by two under root four minus x square d x. आप देख लीजिए क्वेश्चन मैच कर लीजिए, यही क्वेश्चन है। और इस पे मैं अप्लाइंग the limit करता हूँ, ये वाला कंसेप्ट लगाता हूँ, तो क्या हो जाएगा अपने पास में माइनस टू से लेकर के टू, ओके, एक्स की जगह मैं रखता हूँ कितना, a plus b minus x, यानी ए टू है बी है माइनस टू माइनस एक्स का cube two minus two minus x upon two plus one by two और रूट के अंदर कितना आ जाएगा फोर माइनस एक्स स्क्वायर ही आएगा। तो दोनों चीज़ें आ चुकी हैं हमारे पास। अब मैं दोनों को ऐड कर देता हूँ तो बहुत ही चमत्कारी घटना हो जाती है यहाँ पे। जैसे ही इन दोनों को ऐड करता हूँ, ये देखिए यहाँ पे ये वाला पार्ट निगेटिव है और ये वाला पार्ट क्या है, पॉजिटिव है। दोनों के कटते ही हमारी बल्ले बल्ले हो जाती है और आंसर में कितना आ जाता है one by two plus one by two इसमें आ चुका है और प्लस डी एक्स। अब देखिए one by two plus one by two कितना होता है, वन होता है, जिसको मैं बाहर ले लूंगा और केवल क्वेश्चन में बच गया कितना, Under root four minus x square. अब तो ये बहुत ही आसान क्वेश्चन है कि under root four minus x square जो है बड़े आराम से सॉल्व हो जाएगा। तो x by two under root four minus square plus a square by two जो कि फोर है और minus sine inverse x upon a और माइनस टू से लेके टू, तो अपर लिमिट पुट करने पर कितना आ चुका है, देखिए अपने पास अपर लिमिट पुट करने पर ही आ चुका है। अपर लिमिट कितनी है, टू है, तो टू पुट पहला पार्ट जीरो हो जाएगा और फिर फोर अपॉन टू यानी कि two sine inverse two by two यानी कि पाई बाई टू खिंच जाएगा ये। एंड then इसके बाद लोअर लिमिट पुट करता हूँ, लोअर लिमिट जीरो है तो पहला पार्ट जीरो हो चुका है, दूसरा part sorry lower limit zero नहीं है, माफ कीजिएगा माइनस टू है, तो पहला पार्ट फोर माइनस टू का स्क्वायर ये भी जीरो हो गया और four upon two minus two, तो यहाँ पे देखिए कितना आ जाएगा, यहाँ पे आ जाता है सॉल्व करने पर plus pi, minus minus plus pi. तो इस तरीके से two i is equal to two pi, तो आंसर इसका आ रहा है पाई, आंसर इसका कितना आ रहा है पाई। तो ये जो पासवर्ड है यहाँ पे, यहाँ पे पासवर्ड कितना होगा, पाई होगा। So correct answer is pi. Okay done, बढ़िया क्वेश्चन। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए जो आया है, जो जस्ट नॉलेज बेसिस क्वेश्चन आया है, कह रहा है कि ये तीन पॉइंट आपके पास दिए गए हैं, एक पॉइंट एक्स एक्सिस का है that is G one zero zero, दूसरा पॉइंट वाई एक्सिस का है जीरो जीरो वन और तीसरा पॉइंट जेड एक्सिस का है that is equal to zero और सॉरी जीरो जीरो वन तो हो चुका है ना, हाँ तो जीरो वन जीरो होना था, मैंने गलत लिख दिया, और तीसरा पॉइंट है जीरो जीरो वन। आप कह रहा है कि इन तीन पॉइंट से होते हुए कितने गोले जा सकते हैं, तो एक प्रॉपर्टी होती है कि एक गोला जो होता है फोर यूनिकली पॉइंट से डिफाइन होता है, मतलब कि चार अद्वितीय बिंदुओं से होकर के एक गोला जाता है। बट यहाँ पर आपको एक स्फीयर जो है केवल तीन पॉइंट दिए गए हैं, तो तीन पॉइंट से होकर के चाहे जितने चाहो स्फीयर जा सकते हैं। तो इसका करेक्ट आंसर होगा इन्फानाइट, मतलब यहाँ पर इन्फानाइट गोले जा सकते हैं। चलिए तो आइए नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। देखिए यहाँ पे बहुत ही प्यारा क्वेश्चन आपके सामने कह रहा है, यदि समीकरण x minus b into x plus c, x plus c into x minus a, x minus a x minus b equal to zero के रूट्स इक्वल हो, मूल समान दिया है कह रहा रूट सी। तो सबसे पहले मैं इस इक्वेशन को सिंप्लीफाई करूंगा और मैं इस इक्वेशन को सिंप्लीफाई करने के बाद मेरे पास ये आता है three x square minus two x a plus b plus c plus a b plus b c plus c. आपको थोड़ी सी मेहनत करनी पड़ेगी। ऐसा आने के बाद हमको पता है कि अगर ये इक्वेशन, अगर ये इक्वेशन के रूट्स इक्वल हैं तो क्या होता है, डिस्क्रिमिनेंट विविध कर equal to zero, so b square equal to four a c. तो बी कितना है यहाँ पे, यहाँ पे बी है two times of a plus b plus c, four of a plus b plus c का whole square equal to four a c, four into three multiply by a b plus b c plus c a. Okay, so b square equal to four a c कर लिया अब आपने। अब आपने देखिए क्या करना है, a plus b plus c का होल स्क्वायर ओपन करेंगे तो a square plus b square plus c square. Okay, अब देखिए आपके पास क्या आएगा, plus two a b plus two b c plus two c a, जो कि माइनस थ्री जाकर के बन जाएगा minus a b minus b c minus c a. अब आप क्या कर सकते हैं, यदि आप वन अपॉइंट टू का मल्टीप्लाई कर दें नीचे, तो वन अपॉइंट टू का मल्टीप्लाई करने के बाद आपके पास इसको लिख सकते हो ए माइनस बी का square plus b minus c का square plus c minus a का स्क्वायर इक्वल टू जीरो। और तीन नंबर्स का <clears throat> तीन नंबर्स के स्क्वायर्ड सम, अगर सम स्क्वायर्स का सम जीरो है मतलब क्या चांसेस है कि वे तीनों नंबर आपस में इक्वल होंगे। It means A equal to B, B equal to C and C equals to E. इसका मतलब ए और बी और सी तीनों आपस में क्या है, इक्वल है। अब यहां से एक नया लॉजिक बनेगा, <clears throat> एक सेकेंड, ओके। तो क्या कहा मैंने कि मैंने ये कहा कि A equal to B equal to C हमारे पास एक नई कहानी बन चुकी है। अब देखिए यहाँ पे क्या होने वाला है, हमने कह दिया कि A equal to B equal to C. Now अब आपके पास में जो ऑप्शंस दिए गए हैं, यदि देखिए आप A equal to B equal to C रखते हैं तो मान लो ए तीनों की जगह कोई नंबर है के, सो आपके पास क्या आएगा, के कॉमन आएगा और ये बचेगा one plus omega plus omega square and that equal to zero. तो ये वाली आइडेंटिटी बिल्कुल ट्रू है। Then इसके बाद अगर यहाँ पे आप के रखते हैं तो क्या बनेगा, ये के कॉमन लेने के बाद ए की जगह के रखा, बी की जगह आपने के रखा, सी की जगह के रखा, तो अगेन ये बनेगा one plus omega square plus omega that is equal to zero. और A plus B plus C equal to zero, तो ऐसा कोई रिजल्ट आया नहीं है, तो ये तो होगा नहीं, तो आंसर या तो ए होगा या तो बी होगा, तो करेक्ट ऑप्शन इसका जाएगा थ्री, वन या टू। चलिए अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। देखिए यहाँ पर क्वेश्चन मैं पढ़ देता हूँ, थोड़ा सा क्लियर नहीं है। The equation a x cube plus three b x square plus three x c x plus d equal to zero has two equal roots. कह रहा है कि इसके दो इक्वल रूट हैं, तो बताइए कि करेक्ट स्टेटमेंट कौन सा है। ओके, तो इसको शॉर्ट ट्रिक से करना बेटर होगा इस क्वेश्चन के लिए। देखिए दो इक्वल रूट्स हैं, तो मान लीजिए कि दो इक्वल रूट्स कौन है, अल्फा ए है और बीटा भी ए वन है, सॉरी ए नहीं वन, और एक रूट अपने दो मान लिया है। तो हमारे पास इक्वेशन क्या बनेगा इसका, अगर दो रूट्स हमारे पास अल्फा और बीटा वन है और बाकी का रूट टू है, सो इक्वेशन बनेगी x minus one, x minus one, x minus two, okay, equals to zero, equals to zero भी करना पड़ेगा हमें यहाँ पे। और इसको सॉल्व करने पर two x square minus two x plus one x minus two equal to zero, जिसको मैंने पूरा सिंप्लीफाई किया तो मेरे पास इक्वेशन ये आ गई है। ओके, अब देखिए अब हमारे पास थ्री एक्स क्यूब है minus twelve x square plus fifteen x minus six equal to zero. अब इससे हम कंपेयर करते हैं क्योंकि हमारा क्वेश्चन इस फॉर्म में है, तो यदि हम इसे कंपेयर करते हैं तो देखिए ए एक्स क्यूब प्लस हमारे पास कितना आ चुका है three b x square. Okay, हमारे पास कितना आ चुका है थ्री बी एक्स स्क्वायर। अभी देखिए यहां पर यह हो चुका है कि यदि हमारे पास चलो थ्री तो मिल रहा है, यदि इन केस अगर हमें थ्री नहीं मिलता तो फिर हम क्या करते, तो फिर हम यहाँ पे थ्री का मल्टीप्लाई करके थ्री का डिवाइड करके हम अपने जैसा जैसी हमारी रिक्वायरमेंट है वैसा हम बना लेते, उससे कोई इक्वेशन के रूट्स में कोई फर्क नहीं पड़ेगा। Okay, so three three x cube हो गया यहाँ पे, है ना, और then three into minus four क्योंकि ट्वेल्व को तोड़ दिया, x square plus three into five, three five ज़ा फिफ्टीन एक्स और प्लस डी की जगह माइनस सिक्स आ चुका है। तो तलाश पूरी हुई, ए की वैल्यू थ्री है, बी की value minus four according to the question, C की वैल्यू हमारे पास फाइव है and D equal to minus six है। डन। अब देखिए, अब कह रहा है कि आपके पास चार ऑप्शन है कि कौन सा करेक्ट है। तो लेफ्ट में पहले वाले में क्या है, B C minus A D, तो मैंने B C minus A D की वैल्यू निकाली तो minus four into five and three into six, तो फोर फाइव ज़ा ट्वेंटी और माइनस माइनस प्लस एटीन हो गए, तो कितनी आ गई वैल्यू माइनस टू। अब कह रहा है कि B C minus A D क्या इसके स्क्वायर होगा, चलिए तो चेक करते हैं। हमारे पास क्या है, B C minus A D का स्क्वायर कितना आ चुका है, फोर आ चुका है। Now B square minus A C और C square minus B D का प्रोडक्ट देखते हैं। तो, तो B square minus A C और C square minus B D का हम प्रोडक्ट देखते हैं कि क्या सही है कि गलत है। तो B square minus A C देखिए माइनस फोर का square sixteen minus three into five fifteen, ये आ गया वन और ये भी कितना आ गया वन। तो हमारा एल एच एस कितना है फोर और आर एच एस कितना आ रहा है वन, और इस वन को फोर बनाने के लिए हमें फोर का मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। तो B C minus A D का होल स्क्वायर और you can say A C minus B D का whole square equal to four times B square minus A C and C square minus B D. तो इसका करेक्ट आंसर क्या होगा, इसका correct answer four times B A square minus B square minus A C and C square minus B D, ठीक है ना। तो देखिए यहाँ पर हमारे पास कौन सा आंसर आएगा, बट हमारे पास ए सी माइनस बी डी है, बट हमें चाहिए क्या B C minus A D. तो ऑप्शन हमने अभी चेक नहीं करे हैं, इसके ऑप्शंस अगर आप चेक करेंगे तो कोई ना कोई आपको आंसर जो है मैच कर जाएगा। जैसे B C minus A D का होल स्क्वायर केवल आपके पास एक ऑप्शन में है, बट यहाँ पर फोर की कमी है, इसलिए यहाँ पर फोर ऑप्शन नंबर वन तो नहीं होगा, ओके, क्योंकि ऑप्शन नंबर वन होने के लिए यहाँ पे कितना होना चाहिए, फोर होना चाहिए। इसका मतलब ये बात तय है कि इन दोनों में से कोई सा ऑप्शन होगा, आप चेक कर सकते हैं वैल्यूज पुट करके ऑप्शन में चेक कर लीजिए। तो गाइस अगला क्वेश्चन देखते हैं। देखिए क्वेश्चन नंबर 43 यहाँ पे दिया गया है कि the value of the function integration sine mod sine cube theta और जीरो से लेके पाई, तो साइन क्यूब थीटा की वैल्यू जीरो से लेके पाई, तो आपको पता है कि जीरो से लेके पाई में साइन थीटा ही पॉजिटिव होता है, तो उसका क्यूब भी क्या होगा, पॉजिटिव होगा। तो ओरिजिनली आ जाएगा कितना अपने पास साइन क्यूब थीटा, और साइन क्यूब थीटा को हम लेबनीज थ्योरम से सॉल्व कर देंगे। तो देखिए साइन क्यूब है तो जीरो से लेके पाई बाई टू, सबसे पहले मैंने जीरो से लेके पाई बाई टू प्रॉपर्टी लगा करके मैंने टू बाहर ले लिया, क्योंकि लेबनीज रूल जीरो से पाई बाई टू में लगता है। तो ये हो गया हमारे पास जीरो से लेके pi by two, because <clears throat> f of two a minus x equal to f x. मैं बता दूं कौन सी प्रॉपर्टी लगी है, f of two a minus f x equal to f x property लग गई है। तो टू टाइम्स ऑफ जीरो से लेके ए हो जाता है, तो साइन क्यूब थीटा। अब इसके बाद लगा देते हैं हम कौन सा रूल, लेबनीज रूल। तो देखिए सबसे पहले यहाँ पे क्या है, थ्री, थ्री के ऑड सब्ट्रैक्शन लिखने पड़ते हैं, तो थ्री के ऑड सब्ट्रैक्शन माइनस वन करके कितना हो जाएगा टू।
ओके एंड then इसके बाद कितना हो जाएगा यहाँ पे, और टू पहले बाहर वाला भी है तो टू और फिर यहाँ पे इवन सब्ट्रैक्शंस लिखने पड़ते हैं। तो शुरुआत कहाँ से हो रहा है? थ्री से, और टू सब्ट्रैक्ट करोगे तो वन आएगा। जिन लोगों को लेबनीज थ्योरम बनती है उनको ये समझ में आया होगा। तो आंसर कितना आ जाएगा? Four by three. Okay so Leibniz theorem में मैं एक बार बता दूं कैसे होता है कि जैसे आपके पास में यहाँ पे थ्री लिखा है तो सबसे पहले थ्री चलेगा, फिर थ्री में से टू माइनस करो तो वन चलेगा। यहाँ पर आपने दो दो माइनस किया, ऊपर आपको एक एक माइनस करना पड़ता है और शुरुआत से ही माइनस करना है। यहाँ पर शुरुआत से नहीं करना है, पहले आपको थ्री को रखना है, बट यहाँ पे सीधे माइनस करो तो थ्री माइनस वन कितना आएगा? टू। ओके, फिर उसके बाद आपके पास थ्री माइनस वन टू आ चुका है। अगर आप इसके बाद थ्री माइनस थ्री करोगे तो जीरो आ जाएगा, इसलिए आपको यहाँ पे रोक देना है। तो आंसर करेक्ट हो जाएगा two multiply by two by three that is equal to four by three. चलिए तो देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास जी एक्स इक्वल्स टू इतना दिया गया है और half of gof of x equal to इतना दिया गया है, तो हमें जो है एफ एक्स की वैल्यू बतानी है। तो ऐसा क्वेश्चन है, सबसे पहले आप जी एफ जो गॉफ एक्स निकाल लीजिए टू का मल्टीप्लाई करके, तो गॉफ एक्स आपने ये निकाल लिया। अब जी एक्स आपके पास जो फंक्शन है आपको दी गई है, अब आपको पता करना है कि क्या रखने पर गॉफ एक्स ये बना रहेगा। तो वन बाई वन आप एफ एक्स की वैल्यू चेक कर दीजिए। तो पहला ही ऑप्शन है आपने चेक किया टू एक्स माइनस थ्री, और टू एक्स माइनस थ्री को चेक करने पर आपका गॉफ एक्स बिल्कुल करेक्ट आ रहा है, मतलब करेक्ट ऑप्शन क्या होगा आपका ए। तो ये आपका ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन है प्योरली। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, इनवर्स ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन का ये क्वेश्चन है। The value of the cos inverse five pi by three, तो आप देख रहे हैं cos inverse cos five pi by three, pi by three sixty और ये फाइव का मल्टीप्लाई करेंगे, मतलब ये कितने डिग्री हो गया थ्री हंड्रेड डिग्री, तो जिसकी प्रिंसिपल ब्रांच में नहीं है। सो मैं इसको क्या लिखूंगा two pi minus sixty, three hundred को लिखूंगा three sixty minus sixty two cos of two pi by three, two pi minus pi by three, जो कि ब्रेक हो जाएगा किसमें, only cos pi by three में, और आंसर इसका पहला पार्ट जो आ चुका वो कितना आ गया पाई बाई थ्री आ गया। देन सेकेंड पार्ट की बात करते हैं, sine inverse sine five pi by three, sine five pi by three कितना होगा पाई बाई थ्री, वही थ्री हंड्रेड डिग्री। तो थ्री हंड्रेड डिग्री को मैं लिखूंगा two pi minus pi by three that is equal to sine inverse minus sine pi by three, जिसको सॉल्व करने पर कितना आएगा माइनस पाई बाई थ्री। अब हम दोनों पार्ट को ऐड कर देते हैं क्योंकि बीच में प्लस साइन है, तो plus pi by three and minus pi by three answer equals to zero. चलिए देखिए अगला क्वेश्चन दिया गया है कि यदि पानी में 20% अल्कोहल के 6 लीटर विलयन को, मतलब कि 6 लीटर में अल्कोहल की प्रतिशतता कितनी है 20% है, तो 6 लीटर में अब मैं अल्कोहल की मात्रा निकालता हूं। सो टोटल 20 लीटर्स में अगर आपके पास, सॉरी 6 लीटर में अगर आपके पास 20% अल्कोहल मिक्स है तो 20% अल्कोहल 6 लीटर का कितने होगा 1.2 लीटर्स। ओके, देन इसके बाद जो कह रहा है दूसरा, इस 6 लीटर विलयन को पानी में 60% अल्कोहल के 4 लीटर विलयन में, ओके, मतलब जो अगला सोल्यूशन है उसमें <clears throat> उसमें जो है कितना टोटल कितना है मिक्सचर फोर लीटर है और फोर लीटर का सिक्सटी परसेंट अल्कोहल है। सो टोटल अल्कोहल कितना हो जाएगा? फोर लीटर का sixty percent that is equal to two point four litre. अब टोटल हमारे पास सोल्यूशन कितना आ चुका है? ऊपर वाला छह लीटर है, नीचे वाला चार लीटर है, तो टोटल हमारे पास कितना आ चुका है? टेन लीटर्स। और टेन लीटर्स में जो अल्कोहल मिला हुआ है वो कितना है? One point two and two point four that is equal to three point six litre. तो हमसे पूछा जा रहा है कि बताइए कि अल्कोहल की परसेंटेज कितनी है। तो मैं पूछूँगा कि भाई मान टोटल हमारे पास सोल्यूशन कितना है? टेन लीटर। तो टेन लीटर का एक्स परसेंट मान लिया अल्कोहल है, एक्स अपॉन हंड्रेड, और टोटल कितना आ रहा है? थ्री पॉइंट सिक्स। तो परसेंटेज अगर देखी जाए टोटल तो आंसर आएगा जीरो से zero cancel, answer x equal to thirty six percent, मतलब टोटल मिक्सचर में थर्टी सिक्स परसेंट अल्कोहल मौजूद है। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए, सीक्वेंस एंड सीरीज से बहुत ही प्यारा क्वेश्चन है। कह रहा है find the condition that the roots of the cubic equation this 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 are in geometric progression. कह रहा है कि इसके रूट्स जो ज्योमेट्रिक प्रोग्रेशन में है, तो मान लिया हमने जो इसके रूट्स हैं वो क्या है, alpha equals to A upon R, beta equal to A and gamma equals to A R. तो अब अपने पास सम ऑफ द रूट्स कितना मिलेगा, देखिए sum of the roots equal to मिलेगा पी, पी, क्योंकि यहाँ पे वही रूल लगेगा, alpha plus beta plus gamma equal to minus B upon A. So यहाँ पे कितना आ जाएगा P. So A upon R plus A plus A R equal to कितना है पी। सो ए कॉमन आ गया यहाँ से, one upon R plus one plus R equals to हमने क्या ले लिया, पी ले लिया है। नाउ पहली कंडीशन तो ये बन गई। Then इसके बाद है sum, sum of product of the roots. तो alpha beta plus beta gamma plus gamma alpha equal to होता है सी अपॉन ए। सी की जगह कौन खेल रहा है यहाँ पे, Q, Q upon one. Now value रख दीजिए one upon R into A plus, sorry A upon R into A plus A into A R plus A upon R into A R. तो आर इधर पे कैंसिल हो गया है, इधर पे आ जाएगा कितना, टोटल ए स्क्वायर कॉमन आया है, पहले में वन अपॉन आर बच गया, दूसरे में आर बच गया और तीसरे में कुछ नहीं बचा, one equal to Q. So A square की वैल्यू मैं लिख सकता हूँ A multiply by A one upon R, R plus one. और इतना जो पार्ट आपके पास दिख रहा है, ध्यान से देखिए, इतना पार्ट आपके पास क्या निकला है, ये पार्ट निकला है पी। ओके, सो हमारे पास कितना आ जाएगा, A into P equal to Q, A into P equal to Q. तो यहाँ से एक लॉजिक हमको मिल गया कि जो ए की वैल्यू आ रही है वो कितनी है, क्यू अपॉन पी। ए की वैल्यू आ रही है हमारे पास क्या, Q upon P. Now product of the zeros करते हैं, product alpha into beta into gamma equal to minus D upon A. तो minus of minus R upon one that is equal to plus R, A upon R into A into A R equal to plus R, A cube equal to R, और ए की वैल्यू हमने निकाली कितनी, क्यू अपॉन पी, तो whole cube equal to R आ जाएगा। So Q cube upon P cube equals to कितना, आर। तो ये हमारी जो सिचुएशन है ये होगी इसका आंसर। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं जो कि क्रमचय संचय का है। एम व्यक्ति एक पंक्ति में बैठे हैं, इसमें से दो का चुनाव यादृच्छिक रूप से किया जाता है। दो चयन किए गए व्यक्तियों के एक साथ ना होने की प्रायिकता। कह रहा है कि दो लोग जो चुने गए हैं वो एक साथ ना हो, एक साथ ना होने की प्रायिकता आपको बतानी। तो देखिए टोटल आपके पास क्या है, एम लोग हैं, तो एम लोगों में से दो लोगों का चुनाव कितना तरीके से होगा, एम सी टू तरीके से। ओके, तो M C two equal to होता है M into M minus one upon two. तो ये तो टोटल नीचे आ जाएगा, मतलब टोटल चुनने के तरीके हो गए दो लोगों के।
अब कह रहा है यदि दोनों व्यक्ति साथ हों, अगर दो व्यक्ति कोई विशेष व्यक्ति हैं, अगर उनको साथ ले लिया जाए तो कुल चुनने के तरीके कितने होंगे। देखो आपको इसमें से दो लोग चुनने हैं और अगर आप दो लोग, अगर आप दोनों साथ में ले लो, दोनों को साथ में लेकर के दो लोगों को चुनो तो विशेष तरीके आपके पास कितने होंगे। इनमें से दो का चुनाव यादृच्छिक रूप से किया जाता है। यदि दो लोग साथ में रहें तो सबसे पहले चुनने के तरीके यहाँ पर आपको बताने हैं कि अगर दो लोग साथ में रहें तो आपको चुनने के तरीके कितने होंगे। चलिए देखिए, तो देखिए दूसरा पार्ट जो इस क्वेश्चन का कह रहा है उसको समझना जरूरी है कि एम व्यक्ति एक साथ पंक्ति में बैठे हुए हैं, भाई टोटल दो लोग चुनने हैं, ये तो बात हो गई। अब कह रहा है कि इसमें से चयन किए व्यक्तियों के एक साथ ना होने की, मतलब एक साथ चयन वाले ऐसे लोग ना हो जो आजू बाजू में बैठे हुए थे, एक साथ ना बैठे हो। तो सबसे पहले उतने केस निकाल लो जो एक साथ बैठे थे। तो समझो इस कंडीशन को, मान लो आपके पास में ए बी सी डी चार लोग बैठे थे, तो इसमें एक साथ वालों को चुनने के कितने तरीके हैं, या तो ए बी चुन लो आप, या तो बी सी चुन लो, और या तो आपके पास सी डी चुन लो। तो टोटल कितने तरीके आए, तीन तरीके। अगर आप आजू बाजू वालों को जो साथ में बैठे हैं उनको चुनते हो तो टोटल कितने तरीके आए, तीन तरीके। मतलब यदि मैथ्स की भाषा में बोला जाए तो फोर माइनस वन, क्योंकि वहां पे चार लोग हैं। तो अगर एन लोग हैं तो आजू बाजू वालों को चुनने के तरीके कितने होंगे, एम लोग हैं, सॉरी एन नहीं एम लोग हैं, तो चुनने के तरीके कितने होंगे, एम माइनस वन। तो आजू बाजू वाले ना आए उसको चुनने कितने तरीके होंगे, टोटल माइनस सात वाले। तो टोटल कितने अपने पास, एम सी टू है, और माइनस सात वाले कितने हैं अपने पास में, सात वाले अभी आपने निकाली है एम माइनस वन। तो प्रायिकता आपको निकालनी है कि कुल तरीके कितने होंगे। तो देखिए इस तरीके से यहाँ पे प्रायिकता सॉल्व करने पर आएगी M C two minus M, M minus one, yes, divided by कितना आ जाएगा, एम सी टू। तो यस, ये प्रायिकता आपके पास में आ जाएगी। <coughs> ओके, साथ ना होने की प्रायिकता that is equals to M C two minus M minus one. तो M C two minus M minus one को यदि आप हल कर लेंगे तो देखिए मैं सॉल्व कर देता हूँ। एम सी टू होता है M into M minus one upon two और माइनस एम माइनस वन करेंगे तो एम माइनस वन यदि यहाँ से कॉमन आ जाएगा तो आपके पास आएगा M minus two upon two, yes, और होल डिवाइडेड बाई आपको क्या करना पड़ेगा, एम सी टू करना पड़ेगा, तो आपकी प्रायिकता आ जाएगी। ओके, तो ये प्रायिकता कितनी आ रही है, one minus two upon M. Solve करके आंसर आएगा one minus two upon M. चलिए अगला देखिए, अगला क्वेश्चन कह रहा है कि if f x equal to x square plus one, the value of x is between zero to one and three minus x, x is between zero to one, क्या ये फंक्शन थ्योरम जीरो से लेकर टू में रोलेस थ्योरम में अप्लाई होगी? तो रोलेस थ्योरम का स्टेटमेंट क्या होता है, f of a equal to f of b. तो एफ ऑफ जीरो पे वैल्यू देखिए इसकी कितनी आएगी, one, zero plus one that is equal to one आएगी, और एफ ऑफ बी पर इसकी वैल्यू कितने पे आएगी, टू पे आएगी रोलेस थ्योरम।
और टू पे इसकी वैल्यू कितनी three minus two equals to one. तो पहला पड़ाव तो क्लियर हो चुका है कि ये फ़ंक्शन जो है एंड पॉइंट पे f f A one equals to f A equal to f B देना चाहिए। तो ये दोनों एंड पॉइंट पर जो वैल्यू है आपकी, जो वैल्यू आ रही है आपकी f zero equals to f two को सपोर्ट कर रहा है। ओके, then इसके बाद फ़ंक्शन जो है थ्रू आउट कंटिन्यूअस होना चाहिए, तो साफ साफ ही कंटिन्यूअस दिख रहा है। Then इसके बाद कह रहा है कि क्या ये डिफरेंशिएबल है कि नहीं है, तो चलिए हमारे पास एक पॉइंट वन है, तो वन पर मैं इसकी डिफरेंशिएबिलिटी चेक करता हूं। तो वन पर लेफ्ट हैंड डेरिवेटिव कितना आएगा, वन से पीछे की ओर टू एक्स, और वन पर जो इसका डेरिवेटिव आएगा वन माइनस, देखिए वन पर जो इसका डेरिवेटिव आएगा, वन पर भी चेक कर रहे हैं यदि हम डेरिवेटिव, तो कितना आ जाएगा, इसको डिफरेंशिएट कर देंगे तो टू एक्स आ जाएगा, और two into one that is equals to two आएगा। ओके, तो इसका जो लेफ्ट हैंड डेरिवेटिव आ रहा है वन से पीछे की ओर, वो कितना आ रहा है, कितना आ रहा है, टू आ रहा है, मैंने गलत लिख दिया है। So f dash one minus h, क्योंकि वन माइनस एच वन से पीछे की ओर का फंक्शन देगा तो इसको डिफरेंशिएट करोगे तो आपके पास में क्या आएगा, टू आएगा। ओके, then इसके बाद f dash one plus h यदि आप करोगे, f dash one plus h तो कितना आ जाएगा, थ्री का जीरो हो जाएगा और एक्स का कितना हो जाएगा, माइनस वन। तो f dash one plus h आपके पास कितना आ रहा है, माइनस वन, जो कि सही लिखा है। तो इस तरीके से ये फंक्शन इसके बीच के एक point x equal to one पर डिफरेंशिएबल नहीं है, इसका मतलब ये जो फंक्शन होगा not applicable, मतलब रोलेज थ्योरम इसमें अप्लाई नहीं होगी। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। देखिए ये एक्सपोनेंशियल सीरीज और लॉगरिथमिक सीरीज से क्वेश्चन है। क्वेश्चन है three upon factorial one plus one upon factorial two plus one seven upon factorial three का आपको सम बताना है कि इसके इनफाइनाइट टर्म्स तक का सम क्या होगा। देखिए ऊपर जो सीरीज बन रही है बन रही टू एन प्लस वन और नीचे फैक्टोरियल एन है, तो मैंने इसको ब्रेक कर दिया two n upon factorial n plus one upon factorial n, two times n upon factorial n plus one upon factorial n, two common ले लिया और एन से वन एन कैंसिल हो जाएगा, बचेगा one upon factorial n minus one, that is equal to two e, and one upon factorial n जो होता है वो क्या होता है, देखिए इसको खोलोगे तो वन अपॉन वन, फिर वन अपॉन टू, फिर वन अपॉन थ्री, इस तरीके से इसकी वैल्यू कितनी आती है e minus one. So two e plus e minus one that is equal to कितना हो जाएगा थ्री ई माइनस वन। तो इसका करेक्ट आंसर कितना होगा थ्री ई माइनस वन। चलिए दोस्तों अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। देखिए आपके पास क्वेश्चन इस बार पहले पिछले बार अलग था, इस बार वन से शुरू हो रहा है, one plus three upon factorial one. तो मैं वन को लिख सकता हूँ one upon factorial zero, one upon factorial zero. तो यदि मैं यहाँ पर इस सीरीज को लिखूँ इसका एंथ टर्म, तो ये कितना है, ऊपर है टू एन माइनस वन और नीचे आपके पास क्या बन रहा है एन माइनस वन, और एन की वैल्यू जहाँ से कहाँ से स्टार्ट हो रही वन से। ओके, एन की वैल्यू वन से स्टार्ट करेंगे तो पहला वन माइनस वन जीरो बनेगा, जिसकी वैल्यू फैक्टोरियल वन ही, वन ही होती है, factorial zero equal to one, and two n minus one में ऊपर का टर्म वन बनेगा। Now solve करते हैं तो देखिए कैसे सॉल्व होगा। ऊपर हो जाएगा two n minus two plus one और upon factorial n minus one, तो two n minus two upon factorial n minus one और one upon factorial n minus one, two common लेने के बाद n minus one upon factorial n minus one plus one upon factorial n minus one. तो यहाँ पे देखिए N minus one common लीजिए तो एन माइनस वन से n minus one cancel, two upon factorial n minus two plus one upon factorial n minus one. तो ये क्या बन जाएगा, देखिए ये होता है टू ई, because अगर आप एन की वैल्यू यहाँ पे वन डालेंगे तो जीरो आएगा, टू, टू डालेंगे फैक्टोरियल जीरो है तो निगेटिव है तो जीरो आ जाएगा। ओके, सो यहाँ पर एन की वैल्यू अगर आप वन डालते हैं तो कुछ नहीं आएगा, एन की वैल्यू टू डालते हैं कुछ नहीं आएगा, बट एन की वैल्यू, अ, जैसे ही टू डालते हैं तो टू डालने से आपके पास में देखिए ये इसके आपको वैल्यूज़ मिलना शुरू हो जाएंगी। टू पे आपको मिल जाएगा one upon factorial zero, then, अ, फिर इसके बाद थ्री पे मिल जाएगा आपको वन अपॉन फैक्टोरियल वन। तो इस तरीके से आपको क्या मिल जाएगा, टू ई मिल जाएगा। So two e plus E answer इसका बनेगा थ्री ई। चलिए दोस्तों अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन आपके पास है value of the, uh, limit, limit x tends to zero two x sine one by two x की वैल्यू निकालनी है। तो बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है, देखो टू इंटू जीरो करोगे जीरो आ जाएगा और साइन की value one upon two x की फाइनाइट होती है। So zero multiply by any finite value equal to zero. और आपको बाकी लिमिटिंग केस के लिए आप इसको इस तरीके से सॉल्व कर सकते हो, limit n y tends to infinity लेकर के। अगर आप वन अपॉन टू एक्स को वाई ले लोगे तो ऊपर साइन वाई अपॉन वाई बन जाएगा और साइन इन्फिनिटी अपॉन इन्फिनिटी और साइन इन्फिनिटी माइनस वन से लेके प्लस वन के बीच में लाई करेगा upon infinity equal to zero. तो दो तरीके हैं, मुझे ये तरीका पसंद है और जिसको ये अच्छा लगे तो ये भी कर सकता है। डन। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए। क्वेश्चन में कहा गया if root ten is equal to three point one six two two then the value of one upon root ten. तो बहुत ही सिंपल क्वेश्चन था, वन अपॉन रूट टेन को हमको रेशनलाइज कर देना था, ऊपर रूट टेन है नीचे टेन आ जाएगा। ओके, क्वेश्चन डरावना दिख रहा है बट है बहुत easy. Three point one six two two और डिवाइडेड बाई टेन कर देंगे तो कितना आ जाएगा zero point three one six six two two. Okay, so इसका करेक्ट ऑप्शन कितना हो जाएगा zero point three one six two two. देखिए जीरो पॉइंट ये भी नहीं है, ये भी नहीं है, ये भी नहीं है, करेक्ट आंसर होगा इसका डी ऑप्शन। ओके दोस्तों चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, रोमांचित कर देने वाला क्वेश्चन है। आपके पास कह रहा है कि अगर साइन थीटा की वैल्यू जो है वो है one zero one zero one three upon one zero one four theta. एक नया कंसेप्ट आपको यहाँ पे इंट्रोड्यूस मिलेगा, one zero one three upon one zero one four theta, ये साइन थीटा की वैल्यू आपको दी गई है। तो आपको बताना है कि थीटा का वैल्यू क्या होगा, कितने रेडियंस में होगा, डिग्री में होगा, आपको थीटा की वैल्यू बतानी है। तो देखिए हम जो है यहाँ पर ये जो वैल्यू दिख रही है हमको नॉर्मली किस में दिख रही है, रेडियंस में दिख रही है, और हम यहाँ पे लगाते हैं sine theta equal to one zero one three upon one zero one four theta है। साइन थीटा के नीचे मैं थीटा ले आया, so sine theta upon theta is equal to one zero one three upon one zero one four. Now sine theta अगर मैं टेबल इसको ओपन कर दूं तो sine theta is equal to क्या होता है, sine x equal to x minus x cube upon factorial three plus x की पावर फाइव अपॉन फैक्टोरियल फाइव। इसी तरीके से साइन थीटा ये ब्रेक हो जाएगा। Now sine theta upon theta देखिए one minus theta square upon factorial three plus and so on, इस तरीके से आपको ये वैल्यू आगे चलती जाएगी। अब ध्यान से देखिए आपके पास जो है, अ, one minus theta square upon three, इस तरीके से आपके पास ये वैल्यू चलती जाएगी।
अब आपने आगे की वैल्यू को आपको नेग्लेक्ट करना है। आ, देखिए इसको थीटा को डिवाइड कर दिया तो ये कितना बन गया, one minus theta square upon factorial three और आगे की वैल्यू जो भी होंगी। अब आप देखिए आगे की वैल्यू को आप निगलेक्ट कर दीजिए, क्यों? क्योंकि यहाँ पे जो आ रहा है वैल्यू जीरो पॉइंट समथिंग आ रही है ना डिवाइड करने पे, तो बहुत ही छोटा है। ओके, क्योंकि ऊपर न्यूमरेटर छोटा है, डिनोमिनेटर बड़ा है, तो बहुत ही छोटा है। तो आप क्या कहेंगे, considering theta is very small, तो आप क्या करेंगे, इसको आगे के जो टर्म्स आ रहे हैं थीटा की पावर थ्री वाले, फोर वाले, फाइव वाले, उनको आप क्या करो, नेग्लेक्ट कर दो। ओके, सो आपके पास इसको ले आओ माइनस में, तो one minus one zero one three upon one zero one four equal to कितना आ जाएगा, theta square upon factorial three मतलब छः। ओके, सो ये सॉल्व होकर के कितना आ जाएगा, वन जीरो वन फोर इधर जाएगा, ये बनेगा one upon one zero one four is equal to theta square upon six. Okay, six को आप काट दीजिए इससे, देखिए सिक्स से ये कैंसिल हो जाएगा, तो सिक्स वन जा सिक्स, ओके, एंड कितना बच गया फोर वन, और सिक्स सिक्स जा थर्टी सिक्स एंड सिक्स नाइन जा फिफ्टी फोर, तो वन सिक्सटी नाइन आ गया। So theta square equal to one upon one sixty nine, तो theta is equal to one by thirteen, तो करेक्ट आंसर इसका कितना होगा, वन बाई थर्टीन रेडियंस इसका आंसर होगा। चलिए दोस्तों अगला क्वेश्चन करते हैं। कह रहा है क्वेश्चन की z plus mod of z square equal to zero दिया है, तो बताइए इसके कितने सोल्यूशन होंगे। तो अगर z plus mod z, sorry z square plus mod z square equal to zero हो, तो मैं इसको लिख सकता हूँ z square plus z z bar equal to zero, because z z bar जो हुआ करता है that is equal to mod of z का स्क्वायर होता है। तो यहाँ मैंने रिप्लेस कर दिया, इसका मतलब दो चीजें जीरो है, या तो z zero होगा या z plus z bar equal to zero होगा। ओके, z zero होना मतलब एक solution, and z plus z bar equal to zero होने का मतलब क्या हो गया, real part of z equal to zero, because z plus z bar कितना आता है two x, and two times of, uh, two times of, uh, x मतलब कि two times of real part of z equal to zero, it means x equal to zero. अब कह रहा है इसके कितने सोल्यूशंस होंगे, तो देखिए आपके पास z क्या चला करता है, z equal to x plus i y, और कह रहा है कि कितने सोल्यूशंस होंगे, ये गारंटी कि x की वैल्यू जीरो होनी है। ओके, और y का कुछ नहीं दिया गया, तो इसके आंसर कितने सोल्यूशंस होंगे, y कुछ भी हो सकता है, one i, two, two iota, three iota, four iota, भाई सब में x तो जीरो है। तो इस तरीके से इसका कितने आंसर्स होंगे, इसके आंसर होंगे इन्फाइनाइटली मैनी सोल्यूशंस। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन आया हुआ है कि if mod of z square minus one, question में क्या दिया है, mod of z square minus का one is equal to mod of z square plus one. ये आपके सामने एक इक्वेशन दी गई है, कॉम्प्लेक्स इक्वेशन। आपको कहा गया कि बताइए किस चीज को रिप्रेजेंट करता है, सर्कल को, रियल एक्सेस को, इमेजिनरी एक्सेस को या एलिप्स को। ओके, तो देखिए क्या करते हैं ऐसे क्वेश्चन में, आप z की value x plus i y put कर दीजिए, तो ये हो जाएगा x plus iota y का whole square minus one equal to mod of x plus iota y का होल स्क्वायर प्लस वन। यदि इसको मैंने ओपन कर दिया तो x square plus y, x square minus y square plus two iota x y minus का वन ओके, और ये हो जाएगा under root x square plus y square plus one. तो ये हो जाएगा x square minus y square minus one plus two iota x y that is equal to under under root से स्क्वायर कट जाएगा x square plus y square plus one. अब मैं दोनों तरफ यहाँ पे क्या कर लेता हूँ, रूट लेकर के इसका दोनों तरफ स्क्वायर कर दूंगा। तो स्क्वायर करने के बाद मुझे मेहनत करनी पड़ेगी और ये मेरे पास एक इक्वेशन आएगा। इस इक्वेशन को सॉल्व करके पास मेरे पास कितना आता है, फोर एक्स की power zero equal to zero, four x square equal to zero. ये सॉल्व करने के बाद क्या है, four x square equal to zero, this means x equal to zero. और x equal to zero y axis का इक्वेशन होता है, बट ये कॉम्प्लेक्स नंबर में वाई एक्सिस को इमेजिनरी एक्सिस बोलते हैं, अधिकल्पित अक्ष। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन कहा गया, find the value of m if one of the polynomial is, one of the one of the zero of the polynomial this is reciprocal to the other. एक आपके पास पॉलिनोमियल ये दिया गया, कह रहा है कि इसके जो रूट्स हैं एक दूसरे के विपरीत हैं, तो आपको पता हो कि रूट्स अगर विपरीत होते हैं तो alpha into beta equal to c upon one होता है, और रूट्स विपरीत होंगे तो एक दूसरे को कैंसिल कर देंगे, मतलब क्या कंडीशन बन जाएगी, सी इक्वल टू ए। तो यहाँ पे सी कितना है फोर एम और ए कितना है एम स्क्वायर प्लस फोर, तो m square plus four equal to कितना हो जाएगा फोर एम। तो मैं इसको लाऊंगा इधर m square minus four m plus four equal to zero, और ये बन जाएगा मेरे पास कितना एम माइनस टू का whole square equal to zero. तो आंसर आएगा कितना एम इक्वल टू टू। तो इसका आंसर आ जाएगा मेरे पास एम इक्वल टू टू, तो करेक्ट आंसर इसका ये है। और बाकी करने के कई तरीके होते हैं, जैसे यहाँ पर देखिए एक तरीका और किया गया है कि अगर एक रूट से इसका अल्फा है तो एक रूट ले लिया गया है alpha, f alpha equal to zero, and दूसरा रूट वन अपॉन अल्फा है तो दूसरा root one upon alpha equal to zero ले लिया गया है। Then इसके बाद में इस इक्वेशन को बना करके यहाँ पे तो अल्फा स्क्वायर अल्फा और कांस्टेंट टर्म के लिए तीन कंडीशंस बना करके सॉल्व किया गया। तो ये भी एक पॉसिबल तरीका है, बट आपको जो मैंने पहला तरीका बताया वो बेस्ट है। चलिए इंटीग्रेशन का अगला क्वेश्चन बहुत ही मजेदार है, पीजीटी का क्वेश्चन है। आइए देखते हैं क्वेश्चन क्या कह रहा है। जीरो से लेके pi by four cos two theta की power three by two cos theta d theta. तो क्या करता हूं मैं, कॉस टू थीटा को मैं साइन की फॉर्म में लिखता हूं, क्योंकि साइन थीटा का डिफरेंशिएशन कॉस थीटा होता है। तो मैंने जीरो से लेके pi by four sine cos two theta को one minus two sine square theta, cos two theta का फार्मूला होता है one minus two sine square theta की whole power three by two into cos theta d theta लिख दिया। अब देखिए मैं साइन थीटा को क्या सपोर्ट करने वाला हूँ, टी मानने वाला हूँ, तो sine theta equal to t मतलब cos theta d theta equal to क्या बन जाएगा, डी टी बन जाएगा। ये पूरा का पूरा एक्सप्रेशन मेरे पास क्या बन जाएगा, डी टी बन जाएगा। लिमिट चेंज करता हूँ, देखिए सब sine zero t sine zero पे जब थीटा इक्वल टू जीरो तो sine zero equal to zero यानी टी की वैल्यू जीरो हो जाएगा, and theta equal to pi by four में बन जाएगी वन बाई रूट टू। तो लिमिट क्या चेंज हो गई, जीरो से लेके one by root two one minus two t square की power three by two, one minus two t square की पावर थ्री बाई टू। अब देखिए मैं क्या लिख सकता हूँ इसको, इसको मैं लिख सकता हूँ one minus under root two t square की whole power three by two. इसको मैंने under root two t, root two two केवल टू के ऊपर है और टी की स्क्वायर पावर ले लिया मैंने, अंडर रूट टू टी का होल स्क्वायर की पावर थ्री बाई टू। अब देखिए क्या करता हूँ मैं, रूट टी को मैं मान लेता हूँ sine z, okay, root t two t को मैंने अंदर वाले पार्टी को मैंने कितना मान लिया है साइन जेड। यदि मैं अंदर वाली पार्टी को साइन जेड मानता हूँ तो root two d t by d z equal to कितना हो जाएगा कॉस जेड। तो यहां से देखिए क्या हो जाएगा, यहां से जीरो से ले pi by two limit change हो जाएगी। क्यों क्यों हो जाएगी लिमिट चेंज, क्योंकि आपने Root two t equal to sine z, नया वेरिएबल इंट्रोड्यूस करा रहे हैं आप साइन जेड। तो चलिए टी की वैल्यू डालते हैं तो जीरो पे जीरो मिल जाएगी और टी की value one upon root two डालेंगे तो रूट टू से रूट टू कैंसिल, मतलब आपको कितनी मिल जाएगी पाई बाई टू। तो जीरो से लेके पाई बाई टू, अब वैल्यू पुट करता हूँ, देखिए one minus root two t को अपने माना साइन जेड, तो one minus sine square z की पावर थ्री बाई टू, और क्या बैठा हुआ है देखिए यहाँ पे और बैठा हुआ है आपके पास में <clears throat> डी टी बैठा हुआ है, ओके। तो डी टी इक्वल टू कितना हो जाएगा one upon root two cos z d z, one upon root two cos z d z. तो अब ये आसान हो चुका है question, one upon root two बाहर आ जाएगा, सॉरी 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 यस एक सेकेंड, हाँ तो देखिए यहाँ पे क्या था, यहाँ पे हमारे पास root two d t d z equal to cos z है। सो डी टी की वैल्यू कितनी आ जाएगी, डी टी की वैल्यू शायद यहाँ पे रूट टू लगाना मैं भूल गया हूँ, वेट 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 वेट, चलिए देखिए एक बार फिर से मैं यहाँ पर बता देता हूँ क्या हुआ है यहाँ पे। तो root two t equal to अपन ने साइन जेड मान लिया तो root two t d t by d z equal to कितना हो जाएगा कॉस जेड। तो यहाँ से डी टी की वैल्यू निकाल लो, डी टी की वैल्यू आपको रिप्लेस करनी cos z d z upon root two, तो one upon root two cos z d d z और one minus root t t root two t की वैल्यू कितनी साइन जेड है, तो होल स्क्वायर आ जाएगा साइन स्क्वायर जेड। देन इसके बाद जीरो से लेके pi by two, one upon root two one minus sine square z हो जाएगा कॉस स्क्वायर जेड, और रूट थ्री बाई टू से रूट टू पावर से two power cancel, cos cube हो गया और एक पावर फोर हो गई तो कॉस की पावर फोर जेड। लिमिट कितनी है जीरो से लेके पाई बाई टू, ओके। देखिए आप यहाँ पे लिमिट चेंज हो गई थी, अब टी की लिमिट आ चुकी, पहले लिमिट कितनी थी, पहले लिमिट थी आपके पास जीरो से लेके one by root two, but जैसे ही आपने two t under root two t equal to sine z put किया है तो लिमिट जेड की चलेंगी, ओके, जीरो से लेके पाई बाई टू। अब देखिए one minus sine square z हो गया कॉस, ये सब कुछ यहाँ तक आ गए थे कॉस की power four z and one upon root two है, और इसको आप वॉलिस थ्योरम से ओपन कर दीजिए तो फोर में से एक यहाँ पे जो है फोर से एक कम थ्री और थ्री से दो कम फिर वन और नीचे चार और फिर दो कम, सो टोटल और पाई बाई टू आएगा एज यहाँ पे टू आ रहा है। ये रूल्स आपको पता होंगे I think so. तो ऊपर कितना आ जाएगा three pi upon sixteen root two is the answer. चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। देखिए अगला क्वेश्चन आपको दिया गया कि अगर x की वैल्यू जीरो से लेकर पाई बाई टू के बीच में लाई कर रही है, मतलब x अगर आप, आपका अगर फर्स्ट क्वाड्रेंट में लाई कर रहा है तो और कह रहा जीरो और log sin x tan x की वैल्यू जीरो से बड़ी या जीरो से बराबर है। एक बात बहुत इंपॉर्टेंट यहाँ पे सारी चीज़ों को लिख लीजिए क्योंकि ये बहुत काम में आने वाली है। तो यहाँ पे क्या कह रहा है कि जो आपके पास log of sin x and tan x की वैल्यू जो है वो क्या है, जीरो से बड़ी है या बराबर है। तो कह रहा है कि रेंज की रेंज ऑफ x इक्वल होगी, x की रेंज आपको बताना है, मतलब ये जो x वेरी हो रहा है x का वेरिएशन कैसा होगा ये आपको बताना है, ठीक है। तो ये बहुत ट्रिकी क्वेश्चन है, लॉगरिथम के इसमें बहुत अच्छे अच्छे फंडामेंटल्स लग रहे हैं। आइए इसको करते हैं।
तो देखिए सबसे पहले क्या कह रहा है, सबसे पहले कह रहा है कि जीरो से लेके पाई बाई टू, तो जीरो से लेके पाई बाई टू से में साइन एक्स भी पॉजिटिव होता है और टेन एक्स भी पॉजिटिव होता है। बट हमको ये याद रखना पड़ेगा कि जीरो से लेके पाई बाई टू में जो साइन की वैल्यू होती है वो जीरो से लेके वन के बीच में वेरी किया करती है। ओके, और, और वन के इक्वल नहीं होगी, मतलब sine x does not equal to one, ठीक है ना, and sine x does not equal to zero, मतलब क्योंकि ओपन इंटरवल दिया है तो साइन एक्स ना तो जीरो, ना तो साइन एक्स जीरो के इक्वल होगा और ना तो साइन एक्स किसके इक्वल होगा, वन के इक्वल। ओके, और टेन एक्स की वैल्यू कहां से कहां जाएगी, टेन एक्स की वैल्यू जो जाएगी जीरो से लेके इन्फिनिटी जाएगी, tan x belongs to zero to infinity. तो ये सारी फंक्शन के आधार पे हमने सारी चीजें डिस्कस कर ली हैं। अब आगे बढ़ते हैं। देखो आगे क्या कह रहा है, कह रहा है कि ये जो साइन टेन एक्स है ग्रेटर देन जीरो है, साइन टेन एक्स जो है ग्रेटर देन जीरो है। अब आप एक चीज याद रखना कि साइन एक्स की वैल्यू यहाँ जीरो से लेके वन के बीच में है, साइन एक्स की वैल्यू जो होती है जीरो से लेके वन के बीच में है। तो क्या होगा आइए देखते हैं। सबसे पहले देखा x की वैल्यू जीरो से लेके पाई बाई टू के बीच में है, तो sine x is greater than zero and tan x is also greater than zero, and given है कि sine x log of sine x base पे है और tan x is greater than zero. Okay, तो using the property log of n m greater than और equal to zero, okay, n is greater than zero and m is greater than zero, और n की वैल्यू ग्रेटर देन, n की वैल्यू वन के इक्वल नहीं है, ठीक है ना। दोनों हमारे पास क्या है, पॉजिटिव है और ये वैल्यू वन के इक्वल नहीं है। ओके, तो देखिए sine x is greater than zero, tan x is greater than zero and sine x is not equal to one. ये तो हमको पता है कि साइन एक्स की वैल्यू वन के इक्वल नहीं है, क्योंकि यदि यहाँ पे ये वन आ जाता है तो फंक्शन वैलिड ही नहीं होता है। लॉग का बेस कभी वन नहीं होना चाहिए। Okay, a is not equal to one आपने पढ़ा होगा, ए, ये देख लीजिए। अगर आपके पास में log of a base x है, सो यहाँ पे ये हुआ करता है a is not equal to one, या तो ए वन से बड़ा होगा, ओके, ए वन से बड़ा होगा, या ए की वैल्यू जो होती है जीरो से लेके वन के बीच में होती है। हम्म, ए की वैल्यू कभी वन के इक्वल नहीं हुआ करती है। तो देखिए यहाँ पे अब क्या सीन बन रहा है, तो साइन एक्स की वैल्यू हमारे पास जीरो से लेके वन के बीच में दी गई है। देखिए ध्यान से, साइन एक्स की वैल्यू हमारे पास जीरो से लेके वन के बीच में दी गई है। तो अब यदि मैं यहाँ से लॉग हटाता हूँ, ध्यान से देखना, तो अब मैं यदि लॉग यहाँ से हटाता हूँ, क्योंकि ये जीरो से वन के बीच में तो इनइक्वालिटी का साइन चेंज हो जाएगा, और यहाँ पर ये जीरो किसकी पावर में चला जाएगा, साइन एक्स की पावर में। तो टेन एक्स और लेस देन की निशान आ जाएगी, tan x is less than और equal to sine x to the power zero means tan x less than one. Tan x की वैल्यू वन से कम होनी चाहिए, मतलब टेन एक्स की वैल्यू अगर वन से कम होनी चाहिए, मतलब x is less than pi by four, x is less than pi by four, तो इंटरवल क्या होगा, x belongs to open interval zero to pi by four, x belongs to open interval zero to Pi by four. तो इसमें ये क्वेश्चन अच्छा है इसलिए क्योंकि लॉगरिथम की भी प्रॉपर्टी यूज हो रही है, ट्रिग्नोमेट्री की प्रॉपर्टी यूज हो रही है, और एक खास प्रॉपर्टी मैंने आपको बता दी कि अगर ये वाली चीज जो होती है अगर जीरो से लेके वन के बीच में होती है तो इधर जाने पर ओके एन की पावर जीरो जाने पर जो साइन हो जाएगा वो चेंज हो जाएगा, एन की पावर जीरो जाने पर जो होगा साइन जो होगा चेंज हो जाएगा, ठीक है ना। सो ये प्रॉपर्टी आप याद रखिएगा। इसको मैं यदि समराइज करूं एक तरीके से तो मैं कह सकता हूं कि अगर आपके पास लॉग ए बेस बी है, okay, log a base b less than और इक्वल टू सी दिया है, लेस देन और इक्वल टू कितना दिया है, सी दिया है, तो अगर आपके पास ए की वैल्यू जीरो से लेके वन के बीच में है, ए की वैल्यू जीरो से लेके वन के बीच में है, तो बी जो होगा वो ग्रेटर हो जाएगा ए की पावर सी से, मतलब इनइक्वालिटी के निशान जो होंगे चेंज हो जाएंगे। और यदि अगर आपका ए का वैल्यू वन से है तो इनइक्वालिटी का निशान चेंज नहीं होगा, मतलब that time b is less than और equal to A to the power C. तो ये रूल हुआ करता है, इसकी प्रैक्टिस करिए, अच्छे से आएगा आपको। डन। सो I hope कि आपको ये क्वेश्चन बन जाएगा। चलिए देखिए अगला क्वेश्चन दोस्तों देखते हैं, ग्रेटेस्ट इंटीजर की प्रॉपर्टी पर बेस अगला क्वेश्चन है, हाईली टेक्निकल क्वेश्चन है ये। इसमें क्या कह रहा है कि if x equal to greatest integer x, x, x का square minus greatest integer x का square, where greatest integer denotes the, where this dot denotes the, this function denotes the greatest integer, और x की वैल्यू जीरो से लेकर टू के बीच में है, तो बताइए सेट ऑफ द वैल्यूज क्या होंगी। तो पहले हमें ये समझना पड़ेगा कि ग्रेटेस्ट इंटीजर कहाँ कहाँ पर ब्रेक हो रहा है, कहाँ कहाँ पर अपनी प्रॉपर्टी को बदल रहा है, वहां वहां पर इसको हम सॉल्व करेंगे। ओके, आइए देखते हैं। तो देखिए हमारे पास जो वैल्यूज हैं एक्स स्क्वायर, देखिए एक्स स्क्वायर कहाँ पे, अगर आप रूट टू दोगे तो ये टू हो जाएगा, रूट टू पे क्या हो जाएगा, टू हो जाएगा, और हमारे पास इंटरवल जीरो से टू दिया गया है, तो एक पॉइंट तो हमारे पास जीरो हो गया, एक पॉइंट हमारे पास क्या हो गया, वन हो गया, एक पॉइंट हमारे पास रूट टू हो गया, और लास्ट में एक पॉइंट मेरे पास से मेरे ख्याल से क्या बचेगा, टू बचेगा, बट रूट टू के बाद रूट थ्री भी आएगा। Okay, root three, because root three का स्क्वायर थ्री होगा, रूट थ्री का स्क्वायर थ्री होगा, वहां पे भी फंक्शन कुछ ना कुछ चेंजेस आएंगे फंक्शन में। आइए तो देखते हैं, हमारे पास देखिए x की वैल्यू जीरो से वन के बीच में है, एक बन गया x की वैल्यू जीरो से लेके वन, इंटरवल हम ब्रेक करते हैं, पहला है जीरो से लेके वन, फिर है वन से लेके रूट टू, फिर रूट टू से लेके रूट थ्री, फिर रूट थ्री से लेके two, and finally x equal to two, हमारे पास टोटल हो चुके हैं। तो देखिए x इक्वल टू टू तक, क्योंकि इंटरवल हमारा शुरू हो रहा है जीरो से लेके टू तक, तो टू तो लास्ट में आ ही चुका है। हम्म, देखिए अब क्या करेंगे, तो हमारे पास दो फंक्शन है, एक है greatest integer, sorry greatest integer of x square और दूसरा है x का ग्रेटेस्ट इंटीजर का स्क्वायर। ओके, तो greatest integer of x square zero से लेके वन के बीच में कितने पे टूटेगा, आप कोई भी नंबर x ले लो, उसका स्क्वायर कर लो, जीरो से लेके वन के बीच में उसका ग्रेटेस्ट इंटीजर जीरो पे टूटेगा, और कोई भी नंबर का ग्रेटेस्ट इंटीजर जीरो आएगा तो उसका स्क्वायर भी जीरो आएगा। सो फंक्शन यहाँ पर क्या है, दोनों का सब्ट्रैक्शन, तो फंक्शन कितना बन रहा है, जीरो बन रहा है। तो फर्स्ट में जीरो से लेके वन के बीच में जो फंक्शन जनरेट हुआ वो क्या जनरेट हुआ, जीरो। अब फिर बात करते हैं वन से लेके रूट टू के बारे में, तो वन पे ग्रेटेस्ट इंटीजर वन से लेके रूट टू के बीच में जो ग्रेटेस्ट इंटीजर एक्स बनेगा, क्योंकि वन पॉइंट कुछ कुछ आएगा, रूट टू भी क्या होता है one one point four one four, तो यदि आप रूट टू का रूट टू का स्क्वायर करोगे तो रूट टू का स्क्वायर रूट टू से थोड़ा सा कम, रूट टू से थोड़ा सा कम मतलब रूट टू का क्या वैल्यू होती है, रूट टू का स्क्वायर तो टू होता है, तो टू से थोड़ा सा कम वन पॉइंट नाइन नाइन पे आएगा, तो इसकी वैल्यू कितने पे टूटेगी, वन पे टूटेगी। और x का स्क्वायर ये तो साफ दिख ही रहा है भाई कि ये वन का ग्रेटेस्ट इंटीजर मतलब वन पॉइंट समथिंग का वन ही आएगा, और इसका स्क्वायर करोगे तो वन आएगा, दोनों को सब्ट्रैक्ट कर दिया तो कितना आ गया जीरो, तो दूसरा वाला पार्ट भी जीरो आ गया। वेरी ब्यूटीफुल। Then इसके बाद x की वैल्यू रूट टू से रूट थ्री के बीच में लाई कर रही है, तो जो आपका ग्रेटेस्ट इंटीजर x का स्क्वायर है वो तो टू पे ब्रेक होगा हंड्रेड परसेंट, ये तो टू पे ब्रेक हो गया। Then इसके बाद ग्रेटेस्ट इंटीजर x का होल स्क्वायर, देखो वन, वन पॉइंट कुछ कुछ है, वन पॉइंट फाइव भी है तो वन में ब्रेक होगा और उसका स्क्वायर कितना आएगा, वन आएगा। फिर इसके बाद आते हैं रूट थ्री से लेकर रूट टू के बीच में, तो रूट थ्री से लेकर रूट टू के बीच में अगर आप कोई नंबर लेते हो तो रूट थ्री, रूट थ्री से बड़ा कोई नंबर है तो उसका x square three point something आएगा, तो एक्स स्क्वायर का ग्रेटेस्ट इंटीजर कितना आ जाएगा थ्री, एंड रूट थ्री से लेकर टू के बीच में तो वन पॉइंट फाइव के ऊपर के ही नंबर होंगे, वन पॉइंट नाइन तक होंगे, तो उसका ग्रेटेस्ट इंटीजर वन आएगा और वन का स्क्वायर वन आएगा। Now three minus one equal to two, and finally आपके पास में x इक्वल टू टू पर आएगा, ये कितना आएगा, ये फोर आएगा, और ये, ये टू का स्क्वायर भी फोर आएगा, तो ये कितना हो गया जीरो। तो कह रहा है then the set of the values of the f x, f x की वैल्यूज क्या मिल रही है, देखो जीरो मिल रही है, वन मिल रही है, टू मिल रही है, तो आपके पास एक सेट बन जाएगा वैल्यूज का zero one and two. So this question is very beautiful, very nice, बहुत बढ़िया दिमाग की जुगत लगी इस क्वेश्चन में, धन्यवाद। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। चलिए अगला क्वेश्चन क्वाड्रेटिक कंसेप्ट के बहुत ही क्वाड्रेटिक इक्वेशन के बहुत शानदार कंसेप्ट को लेके बना हुआ है। कह रहा है let f x equal to one plus b square x square two b x plus one and let m b is the minimum value of f x. M b is the minimum value of f x, जो एफ एक्स की मिनिमम वैल्यू है एम बी है, तो आपको बताना है at b range of the M B, तो आपको बताना है कि उस समय minimum value of f x है एम बी, तो एम बी की आपको रेंज बतानी है कि रेंज क्या होगी, the range of the M B. अब देखो भाई एक बात, यहाँ पे, यहाँ पे फंक्शन दिया गया है और कह रहा है एम बी इसकी मिनिमम वैल्यू एफ एक्स की, तो ये आपके पास में क्या है, क्वाड्रेटिक इक्वेशन है, और क्वाड्रेटिक इक्वेशन जो होता है आपकी मिनिमम वैल्यू कब दिया करता है, क्वाड्रेटिक इक्वेशन आपकी मिनिमम वैल्यू तब देता है जब फंक्शन नीचे की तरफ जाता है, मतलब a is greater than zero तो है, दिख रहा है यहाँ पे a is greater than zero and d is less than zero, है ना। तो मिनिमम वैल्यू के लिए ये कंडीशन होनी चाहिए कि अगर फंक्शन जो है नीचे की तरफ जा रहा है, मिनिमम वैल्यू एग्जिस्ट करवा, मतलब a greater than zero and d is less than zero, तो यहाँ पे ए ग्रेटर देन जीरो है, that is one plus b square क्या होना चाहिए, ग्रेटर देन जीरो होना चाहिए, and d is less than zero तो b square minus four a c, b की जगह कौन खेल रहा है, टू बी, टू बी का square minus four into one plus b square into one, so four b square minus four b square that is d is equal to minus four, और डी की वैल्यू क्या है, लेस देन जीरो है, मतलब यहाँ पर ये बात सही हो रही है। अब इतना होने के बाद D की वैल्यू माइनस फोर आ गई। अब इतना होने के बाद कह रहा है कि यदि ऐसा हो रहा है तो आपको बताना है कि एम बी की रेंज क्या होगी। एम बी देखो भाई एम क्या है? मिनिमम वैल्यू एम क्या है? मिनिमम वैल्यू एम बी क्या है इसकी? मिनिमम वैल्यू तो आइए इसकी मिनिमम वैल्यू निकालते हैं। आपको पता होगा मिनिमम वैल्यू जो होती है वो होती है क्या होती है? डायरेक्टली शॉर्ट ट्रिक से minus D upon four A तो minus D upon four A इसकी मिनिमम वैल्यू होती है। तो डी की वैल्यू देखिए माइनस ऑफ़ माइनस फोर ये देखिए डी की वैल्यू आपने minus four upon four A four into one plus B square. तो आपके पास एम बी कितना आ गया? One upon one plus B square. So y is equal to one upon one plus B square. अब हमसे कह रहा है इस फ़ंक्शन की रेंज क्या होगी? मतलब हमें y की वैल्यू फाइंड करनी है कि y की वैल्यू फाइंड करेंगे क्या होगी। So y is equal to one upon one plus B square तो मैंने one plus B square equal to one upon y, b square equal to one upon y minus one, so b equal to one minus y upon y. अब देखिए ध्यान से, यदि हम देखते हैं रेंज के लिए तो अगर आप जानते चाहते हैं तो ये पूरा का पूरा क्या होना चाहिए? पॉजिटिव। तो इसका डिफाइन होने के लिए मैंने वेविस्कर मेथड से दो पॉइंट ले लिए, एक मिलेगा मेरे को y equals to one, y क्यों मिलेगा? Because one minus y equal to zero करूँगा तो y equals to मेरे को वन मिल जाएगा। एक पॉइंट, दूसरा पॉइंट मेरे को क्या मिल जाएगा? y equal to zero. अब मैं इनइक्वालिटी लगाता हूँ तो देखिए यहाँ पर मैं y की वैल्यू वन से बड़ी लेता हूँ तो वन माइनस थ्री क्या आ जाएगा? निगेटिव आ जाएगा। तो मतलब ये वाला पोर्शन निगेटिव है, ये वाला पोर्शन पॉजिटिव है और ये वाला पोर्शन क्या है? निगेटिव है। अब हमको कैसी वैल्यू चाहिए? देखिए ध्यान से यहाँ पे आपको हमने बताया था कि हमें जो है यहाँ पे y की हमें जो वैल्यू चाहिए वो यहाँ से डिसाइड होगी कि y क्या होना चाहिए। तो y हमारा पॉजिटिव होना चाहिए तभी हमारे पास आंसर आएगा। तो पॉजिटिव जो निकल रहा है वो किसमें निकल रहा है? ज़ीरो से लेके वन के बीच में, ज़ीरो से लेके वन के बीच में it should be positive, है ना। तो ज़ीरो से लेके वन के बीच में हमारे पास वैल्यू निकल रही है। अब एक मिनट रुकिए, यहाँ पे आप सोचेंगे कि ज़ीरो तो ले नहीं सकते हम। देखिए अगर ज़ीरो लेंगे तो फंक्शन की बैंड बच जाएगी, ज़ीरो लेंगे तो वन अपॉन ज़ीरो मतलब इन्फानाइट हो जाएगा। बट क्या वन ले सकते हैं हम? अगर मैं वन लेता हूँ तो one minus one equal to zero आता है, जो कि एक वैलिड वैल्यू है। Y हमारे पास रियल नंबर होना चाहिए और वो ज़ीरो आएगा तो कोई दिक्कत नहीं है। तो आंसर इसका कितना होगा? Open zero and close one, so correct answer equal to D. इस क्वेश्चन को बार बार करिए, ऐसे क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। चलिए अगला क्वेश्चन सीक्वेंस का है, कन्वर्जेंट एंड डाइवर्जेंट सीक्वेंस का। तो चलिए क्वेश्चन उठाते हैं। देखिए आपके पास एक सीक्वेंस दिया गया है वन प्लस माइनस वन की power n, one plus minus one की power n divided by n, और आपसे पूछा गया कि ये सीक्वेंस कैसा है। तो सीक्वेंस को हम क्या करते हैं, देखिए यहाँ पे हमारे पास कोई जीपी वगैरह का कंसेप्ट लग नहीं रहा, तो हम रैंडमली यहाँ पे वैल्यूज निकालते हैं सीक्वेंस की। सो यू एन हमारे पास दिया है वन प्लस माइनस वन की पावर एन। अब हम यू की वैल्यू वन डालते हैं, सबसे पहला टर्म जो निकालते हैं वो हमारे पास कितना आ रहा है, देखिए वन प्लस माइनस वन हो जाएगा, जीरो आ जाएगा, मतलब इसकी सबसे छोटी वैल्यू इतनी है। अब इसके बाद देखिए हम यहाँ पर वैल्यू डालते हैं, वन डालते हैं तो सॉरी वन पर डाल चुके, टू डालते हैं तो टू डालने पर हमारे पास वैल्यू आ रही है three by two. Okay, then इसके बाद हम डालते हैं किसकी वैल्यू, इसकी इसकी वैल्यू हम आपकी वैल्यू डालते हैं थ्री।
टू के बाद three, so one minus one by three that is equal to two by three. And then इसके बाद हमारी वैल्यू फाइव बाई फोर है और इसके बाद हमारी वैल्यू कितनी है, फोर बाई फाइव है। तो आप देखिए यहाँ पर जो इसकी मिनिमम वैल्यू तो सेट हो चुकी है, हमारे पास जीरो सेट हो चुकी है, ओके। और मैक्सिमम वैल्यू देखिए इसकी लगातार कम पड़ रही है। यहाँ पे जो वैल्यूज़ हैं ये लगातार क्या हो रही है, कम हो रही है, मतलब ये एक तरीके से डाइवर्जेंट हो रही है जीरो की तरफ। आप इसको समझिए, थ्री बाई टू कितना होता है, वन पॉइंट फाइव होता है, टू बाई थ्री कितना होता है, टू बाई थ्री निकाल लीजिए कैलकुलेटर से, आपको पता चल जाएगा कि एक तरीके से बिहेवियर कैसा है, इसलिए मैं यहाँ पे कैलकुलेटर आपको यूज़ करा रहा हूँ। तो देखिए हमारे पास क्या है, two divide by three, so answer कितना आया देखिए zero point zero point six आया है। तो यहाँ पे टू बाई थ्री हमारे पास कितना आया, जीरो पॉइंट सिक्स। Then इसके बाद मैं five point five by four निकलवा रहा हूँ, तो फाइव बाई फोर कितना आएगा आपके पास में, वन पॉइंट समथिंग। <clears throat> तो फाइव बाई फोर जो आपके पास में आएगा, फाइव बाई फोर की वैल्यू एक बार मैं निकालता हूँ, देखिए फाइव डिवाइड बाई फोर, तो ये वैल्यू मेरे पास कितनी आ रही है देखिए वन पॉइंट टू फाइव। तो ये वैल्यू मेरे पास कितनी आ रही है वन पॉइंट टू फाइव। तो एक तरीके से देखिए पहले वैल्यू आपकी क्या थी, जीरो वन पॉइंट फाइव थी, और ये वैल्यू फिर कितनी हो गई, वन पॉइंट टू फाइव हो गई। आप इसको और आगे सॉल्व करेंगे, फोर अपॉन फाइव कर लीजिए, देखिए फोर अपॉन फाइव भी है। सो इसको मैं क्लियर करता हूँ, फोर डिवाइडेड बाई फाइव मैंने किया है, तो देखिए कितना है जीरो पॉइंट एट। तो यहाँ पर जीरो पॉइंट एट वैल्यू है। तो यहाँ पर देखिए जो पूरी की पूरी सीरीज है वो ज़ीरो और वन पॉइंट फाइव के बीच में जो है मूव कर रही है, बट ऐसा नहीं हो रहा है कि वन पॉइंट फाइव पे बार बार आ रही है, एक तरीके से वो छोटी होती जा रही है सीरीज यहाँ पे, ओके। एक क्या हो रही है, छोटी हो रही है। तो यहाँ पर मैं बोलूँगा इसकी ये finite, as the sequence is between the finite boundary so it is convergent. तो यहाँ पर इस सीरीज को हम क्या बोलेंगे, ये इस सीरीज को हम यहाँ पे कन्वर्जेंट बोलेंगे। चलिए दोस्तों अगला क्वेश्चन देखते हैं। यहाँ पे एक अच्छा क्वेश्चन है, काफी बार एग्जाम में भी आए और एमपी टेट में भी पूछा गया क्वेश्चन है। शब्द मैथमेटिक्स के चार अक्षरों से चयन करने के कुल तरीकों की संख्या। तो यहाँ पे देखिए आपके पास में शब्द मैथमेटिक्स है और टोटल आपके पास अक्षर कितने हैं, देखिए दो एम है, दो दो चार दो छः सात आठ नौ दस ग्यारह, टोटल आपके पास ग्यारह अक्षर हैं और आपको मैथमेटिक्स से चार अक्षर बनाने हैं, चार अक्षर चयन करने हैं और आपको बताना है कि कुल कितने शब्द आपके पास बनेंगे। देखिए तो पहला तरीका यह है कि आपके पास चारों अक्षर अलग-अलग प्रकार के हों, क्योंकि यहाँ पर कई सेम वाले हैं तो अलग-अलग प्रकार के अक्षर एक-एक बार देखने पे मिलेंगे आपको। तो एक दो तीन चार पाँच छः सात, टोटल आठ अक्षर हैं, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, आठ अलग प्रकार के अक्षर। तो आठ में से चार अक्षर लेने के तरीके कितने हो गए, एट सी फोर, ओके। क्योंकि क्वेश्चन ने यहाँ पे चैन बोला है इसलिए कॉम्बिनेशन लगाइएगा, परमुटेशन मत लगाइएगा। अब इसके बाद है, अब इसके बाद दूसरा तरीका क्या है कि देखिए कोई दो अक्षर यहाँ पे मैं एक प्रकार के ले लेता हूँ, ओके, बाकी मैं कोई भी ले लूँ, दो अक्षर मैं एक प्रकार के ले लूँ। तो दो अक्षर एक प्रकार के लेने पे मेरे पास कितने केस हैं, या तो मैं इसको उठा लूँ, या तो मैं इसको उठा लूँ, या तो मैं इसको उठा लूँ। मतलब मेरे पास टोटल जो है दो अक्षर यहाँ पर लेने के मेरे पास तीन तरीके हैं। तो इन दोनों जगहों के लिए मेरे पास कितने तरीके हैं, तीन तरीके। अब मेरे पास बाकी कितने बच गए, एक दो तीन चार पाँच, और साथ ही साथ में दो अक्षर और, पाँच तो ये हो गए और दो अक्षर और जो लिए नहीं गए, क्योंकि लिया तो कोई योग गया है, तो मतलब कितने हो जाएँगे यहाँ पे अपने पास में हो जाएँगे सात। ओके, तो तीन में से कोई एक का चयन करना कितना हो गया थ्री सी वन, तो इन दोनों जोड़ों के लिए थ्री सी वन चयन होगा। और ये जो बाकी बच गए हैं सात में से दो अक्षर लूँगा सेवन सी टू, तो three C one into seven C two जिसको सॉल्व करेंगे तो आपके पास कितना आएगा सिक्सटी थ्री आ जाएगा। चलिए लास्ट चलते हैं। अब इसके बाद हमारे पास जो है चार अक्षर, अब है, अभी मैंने क्या किया चारों अलग, उसके बाद मैंने कहा दो अलग हैं और दो एक प्रकार के हैं। अब इसके बाद अगर मैं दोनों अक्षर जोड़े में एक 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 ही प्रकार के रखता हूं तो यहाँ पे एक जोड़ा आएगा और यहाँ पे एक जोड़ा आएगा। ओके, मतलब यहाँ पे एक प्रकार का अक्षर आएगा और यहाँ पे दूसरे प्रकार का अक्षर आएगा। ओके, तो हमें क्या लेना पड़ेगा, तीन में से कोई दो जोड़े उठाने पड़ेंगे, तो थ्री सी टू मतलब तीन में से दो जोड़े थ्री सी टू, तो आंसर कितना हुआ थ्री। तो टोटल संचय कितने हो जाएंगे, टोटल संचय सत्तर एक प्रकार के, तिरसठ एक प्रकार के, तीन एक प्रकार के, टोटल आंसर इसका आ रहा है एक सौ छत्तीस। चलिए अगला क्वेश्चन डिफरेंशिएबिलिटी चेक करने वाला है। Check the differentiability of the following function. Function दिया है mod x plus mod of x minus one, तो mod x plus mod x minus one के दो ब्रेकिंग पॉइंट होते हैं, एक एक्स इक्वल टू जीरो, एक एक्स इक्वल टू वन। आप अलग अलग ब्रेक करके देख सकते हैं। अब देखिए फंक्शन की वैल्यू लेस देन जीरो के लिए माइनस एक्स पे टूटेगा, ये माइनस एक्स माइनस वन पे, और जीरो से बड़े के लिए एक्स पे टूटेगा और ये टूटेगा माइनस एक्स माइनस वन पे, और वन से बड़े के लिए दोनों एक्स और एक्स माइनस वन। तो इस तरीके से हमारे पास जो फंक्शन बन गया वो क्या बन गया, माइनस इन्फिनिटी से जीरो के तक के लिए हमारे पास कितना बन गया, लेस देन जीरो के लिए minus two x plus one, zero से लेके वन तक के लिए हमारे पास फंक्शन वन बन चुका है, और वन से ग्रेटर देन के लिए फंक्शन क्या बन चुका है हमारे पास टू एक्स माइनस वन। तो लेस देन जीरो के लिए ये लगा दिया, ग्रेटर देन और equal to zero to one के लिए ये लगा दिया, और ग्रेटर देन वन के लिए ये लगा दिया है। अब देखिए बताना हमें कि ये फंक्शन हमारा डिफरेंशिएबल है या नहीं है। ओके, तो हम कहां पर चेक करते हैं, देखिए हम वन पर चेक करते हैं, हम वन पर चेक करते हैं डिफरेंशिएबिलिटी। हालांकि चेक वन जीरो पे भी कर सकते हैं, बट हम वन पे इंटरेस्टेड है, आइए वन पे चेक करते हैं पहले। तो वन पर लेफ्ट हैंड डेरिवेटिव और वन पर राइट हैंड डेरिवेटिव की मैं वैल्यू निकालता हूं। देखिए वन पर जो लेफ्ट हैंड डेरिवेटिव निकलेगा वो कितना निकलेगा, जीरो, क्योंकि इसको आप डिफरेंशिएट कर दोगे तो आपको क्या मिल जाएगा, जीरो। और वन पर राइट हैंड डेरिवेटिव यदि आप इसको डिफरेंशिएट करोगे तो आपको क्या मिलेगा, टू। तो यहाँ पे मैंने लिख दिया है कि वन पर लेफ्ट हैंड डेरिवेटिव कितना मिल रहा है, जीरो, और वन पर राइट हैंड डेरिवेटिव कितना मिल रहा है, टू। तो इसका मतलब ये जो क्वेश्चन है, ये जो फंक्शन है, ये डिफरेंशिएबल नहीं है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है कि which of the following differential equation is a linear, इसमें से कौन सा लीनियर है। तो पहला क्वेश्चन, पहला टॉपिक आपके पास आ रहा है d by d x plus x square y equal to root y, ये आपके पास है। तो देखिए ये जो होता है ना, ये फॉर्मेट होता है equation reducible to equation reducible to linear equation वाली फॉर्मेट हुआ करती। तो यदि आप इसमें देखो, इसको पहचानने का तरीका ये कि अगर आप यदि इसका डिवाइड कर दो, यदि आप इसका डिवाइड कर दोगे तो यहाँ पे कितना बन जाएगा, देखो ये बन जाएगा x square upon root y, x square upon root y, और ये कितना आ जाएगा d y by d x upon root y, d y by d x upon root y. और अगर आप रूट वाई को टी ले लोगे, ओके, अगर आप रूट वाई को टी ले लोगे तो ये आपके सामने x की यदि आप रूट वाई को टी ले लोगे तो ये वाला टर्म आपका d t by d x बन जाएगा। क्या बन जाएगा? D t by d x. अभी मैं समझाता हूँ आपको, तब ये क्लियर हो जाएगा कैसे करते हैं इसको, ठीक है। चलिए देखिए पहला पार्ट है, तो ये अपन ने लिखा d y by d x plus x square y equal to root y. Root y का मैंने डिफाइन कर डिवाइड कर दिया, तो ये मेरे पास फॉर्मेट बन चुकी है। अब मैं क्या करता हूँ, रूट वाई को टी ले लेता हूँ। ये जो रूट वाई है इसको टी ले लेता हूँ, मतलब मेरी फंक्शन जो d t by d x में बनाने की मैं कोशिश करूंगा, तो रूट वाई टी ले लिया और डिफ्रेंशिएट कर दिया मैंने, तो one upon two root y d y by d x equal to कितना हो गया डी टी, क्योंकि एक्स के रिस्पेक्ट मैंने डिफ्रेंशिएट किया, तो one upon two root y और d y by d x equal to कितना आ गया d t by d x. तो देखिए मजे की बात यह है कि one upon root y d y by d x पूरा का पूरा two d t by d x बन जाएगा। ये बन गया two d t by d x plus x square है और साथ में टी है इक्वल टू वन है, टू का डिवाइड करने पर d t by d x plus x square by two plus t plus one by two. तो ये देखिए ये फंक्शन का डिपेंडेंट वेरिएबल टी है और यहाँ पे टी की पावर कितनी है, वन है। इसका मतलब ये क्या हो चुका है, लीनियर हो चुका है। ये क्या हो चुका है, लीनियर। अगला क्वेश्चन देखिए d y by d x है माइनस, तो ये तो देखने से ही लीनियर समझ में आ रहा है। कैसे, देखिए यहाँ पे अपन कर सकते हैं d y by d x minus x की power n y is equal to sine x is equal to कितना, साइन एक्स। तो ये y की पावर में क्या है, पावर वन है यहाँ पे, तो ये y का क्या हुआ, लीनियर। अगला फंक्शन देखिए, यहाँ पर फंक्शन जो है पी एक्स इंटू वाई है, वन प्लस वाई। अगर मैं y को अपॉन में लेके आऊंगा तो यहाँ पे वन प्लस वाई बन जाएगा, इसलिए लीनियर हो नहीं सकता है। यदि मैं इसको ओपन करूंगा तो d by D x की होल पावर टू हो जाएगी, इसलिए ये भी लीनियर नहीं होगा। लीनियर में x की पावर, y की पावर हमेशा वन होनी चाहिए है, तो ये आंसर हो गया डन, क्लियर। चलिए देखते हैं अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है। यदि x square plus p x plus one equal to zero के मूल ए कॉमा बी है और x square plus q x plus one equal to zero के मूल सी कॉमा डी है, तो हमारे पास दो इक्वेशन दिए हैं, एक x square plus p x plus one, यहाँ मैं लिख देता हूँ एक x square plus p x plus one जिसके मूल है क्या ए कॉमा बी, और दूसरा है x square plus q x plus one जिसके मूल क्या है सी कॉमा डी। तो कह रहा है a minus c into b minus c into a plus d into b plus d का मान ज्ञात कीजिए। तो आप क्या मान लीजिए कि देखिए आपको सबसे पहले क्या है कि ऐसे इक्वेशन मानने हैं, दो इक्वेशन मानने हैं जिनके मूल ए कॉमा बी और सी कॉमा डी हैं, ओके, बट जिसके लास्ट में कितना होगा वन होगा, याद रखना है। तो शॉर्ट ट्रिक से भी आप इस क्वेश्चन को कर सकते हो, क्योंकि आपके रूट्स आपने ए बी और ये कोफिशिएंट पी क्यू है, तो आपसे फिर रूट्स का ये टर्म एक्सप्रेशन पूछी गई है, बट याद रहे कि दो ऑप्शन मैच नहीं होनी चाहिए। बट फिलहाल हम यहाँ पे इंटरेस्टेड है सीधी मेथड के लिए। तो given A B are the roots of the equation and B C are the C D are the roots of the this equation, then a plus b की वैल्यू देखिए यहाँ पे कितनी होगी, ए प्लस बी की वैल्यू होगी कितनी, minus p, sum of the roots and product of the roots, sum of the zeros, ये वाला सेकंड वाले इक्वेशन का product of the zeros. Now इनका आप मल्टीप्लाई कर दीजिए क्योंकि क्वेश्चन में पूछा गया है। आप इसको मल्टीप्लाई करते हैं तो कुछ इस तरीके से हो जाएगा, ये इसको पहले वाले ए बी हो जाएगा c a times of b plus c square, okay. और आपको ये पता है कि ए बी पता है, ए इंटू बी पता है आपके पास, इसलिए ऐसा हमने किया। तो ए बी की वैल्यू कितनी आ जाएगी, यहाँ देखिए ए बी की वैल्यू कितनी है, वन है, ए प्लस बी की वैल्यू कितनी है, पी है, और c square one minus p d plus D square. अब आपको क्या करना है, इस पूरे को आपको ओपन कर देना है और ओपन करते समय आपको ये याद रखना है कि ए बी की वैल्यू वन है, सी डी की वैल्यू वन है। तो यदि इसको ओपन किया तो one minus P D plus D square plus C P plus P square C D, देखो सी डी की वैल्यू वन पुट हो जाएगी, plus P C D square plus, plus C square और C square P D, okay, and C square D square. तो अब देखिए यहाँ पे पी स्क्वायर सी डी कुछ टर्म कैंसिल होगा क्या, देखिए एक चीज़ तो पी सी डी स्क्वायर है यहाँ पे और, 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 हम्म, सी स्क्वायर डी स्क्वायर, हाँ ना ना ना, प्लस का सी स्क्वायर माइनस का सी स्क्वायर नहीं है, नहीं कैंसिल कर सकते। चलिए तो अब यहाँ पे कुछ कैंसिल होता तो दिख नहीं रहा, तो वन की जगह पे वन छोड़ दीजिए, माइनस पी डी की जगह minus P D, D square की जगह डी स्क्वायर, पी सी की जगह plus P C, P square C D मैंने आपको बताया ना कि सी डी की वैल्यू कितनी वन है, तो यहाँ पे सी डी की वैल्यू वन आ गई और फिर उसके बाद में प्लस सी डी की वैल्यू वन आ चुकी है, तो कितना बच गया माइनस पी स्क्वायर, ठीक है। एंड then इसके बाद plus P C D square, देखिए पी सी डी स्क्वायर में P into C D into D चलेगा, तो P, P into C D की वैल्यू कितनी है वन है, तो ये बच गया पी डी। Then इसके बाद ये कितना बच गया, देखिए फिर से बच गया अपने पास में प्लस का सी स्क्वायर, क्योंकि प्लस का सी स्क्वायर तो ये वाला, सॉरी। Then इसके बाद पी सी, क्योंकि डी सी की वैल्यू वन है तो डी सी की वैल्यू वन रख दिया, तो यहाँ पे फिर से कितना आ गया पी सी आ गया, एंड सी डी की वैल्यू वन है तो सी स्क्वायर डी स्क्वायर भी आ गया। देखो भाई इतना ज़्यादा दिमाग लगाया है। अब plus P C minus P C cancel हो गया, प्लस पी डी से माइनस पी डी कैंसिल हो गया, और two minus P square plus C square plus D square, जिसको लिखा है two minus P square plus C plus D का whole square minus two C D, ये लिख दिया गया है। और two minus P square C plus D की वैल्यू कितनी है, माइनस क्यू है, तो ये रख दी, और माइनस टू इंटू वन तो Q square minus P square. कुल मिला के ये क्वेश्चन जो है रीड बिफोर एग्जाम है, आपको काफ़ी सारी प्रैक्टिस इसकी करके जानी पड़ेगी, तब एग्जैक्टली इस फॉर्मेट पे बनेगा। थोड़ा सा लेंदी भी प्रोसेस है, बट करना पड़ेगा इसको एक दो बार, तब ये कॉन्फिडेंस में आएगा। डन। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। देखिए कह रहा है if a multiple root of, if A is a multiple root of three order three, multiple root का मतलब होता है alpha equal to beta equal to gamma, तीनों ही क्या है, ए है, तो इस इक्वेशन के। तो आपको बताना है कि इसमें से कौन सी रिलेशन सही है रूट्स के लिए। तो देखिए अपने पास में ये इक्वेशन दिया गया है, तो हम सबसे पहले देखते हैं कि यदि हमारे पास तीनों roots alpha beta gamma equals to A है, सो इन this equation हमारे पास alpha plus beta plus gamma equal to कितना आता है, माइनस बी अपॉन ए, जो कि बी हो जाएगा। सो थ्री अल्फा इक्वल टू यानी थ्री इक्वल टू बी हो जाएगा, तो यहाँ से ए की वैल्यू कितनी आ जाएगी, बी अपॉन थ्री। Then इसके बाद alpha into beta, beta into gamma, C gamma into alpha equal to C upon A, और सी की वैल्यू यहाँ पे कौन खेल रहा है, सी की जगह सी ही खेल रहा है, सी अपॉन वन हो जाएगा। सो ये अल्फा इंटू अल्फा हो जाएगा क्योंकि तीनों रूट सेम है। So three alpha square equal to C A Sorry three A square equal to C, तो A square equal to C upon three आ गया हमारे पास में। Last relationship alpha into beta into gamma, so alpha into A into A into A equal to minus D, so A cube equal to minus D, इसको मैं लिख सकता हूँ A into A square equal to minus D, so A equal to minus three D by C, क्योंकि ए स्क्वायर की वैल्यू कितनी है, ए स्क्वायर की वैल्यू सी बाई थ्री है, यहाँ पे पुट कर देंगे तो A into C by three equal to minus D आ जाएगा। ओके, और फिर ए की वैल्यू कितनी आ जाएगी minus three D by C. तो देखिए चारों ऑप्शन में ए की value minus three D by C कहीं नहीं मिल रही है, सो इसका करेक्ट आंसर क्या होगा, नन ऑफ these. चलिए अगला क्वेश्चन आया, हमें इस डिटर्मिनेंट की वैल्यू फाइंड करनी है। One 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 A B B C C A, one upon A one upon B one upon C and one upon B one upon C one upon A, जो तीनों इसके साथ ही प्लस में है। तो क्या किया मैंने, मैंने डिटर्मिनेंट में मैंने सबसे पहले क्या किया, इसको इस तरीके से लिख लिया। ओके, एंड then इसके बाद मैंने क्या किया, देखिए इसमें ए बी सी का मल्टीप्लाई कर दिया और ए बी सी का डिवाइड कर दिया। ए बी सी का डिवाइड करने से ही हो गया one upon C one upon A one upon B, और इसके साथ अब मैंने इसको इससे जोड़ दिया। तो ये देखिए जोड़ने के बाद ये पूरा का पूरा टर्म ऐसा बन चुका है। अब मैं चाहूँ तो कॉमन ले लूंगा तो ये दो रो मेरे पास सेम हो जाएंगे, दो कॉलम सेम होने से इसका आंसर कितना आ जाएगा, जीरो आ जाएगा। दो से सेम होने पर आंसर कितना आ जाएगा इसका, जीरो आ जाएगा। ठीक है, एक तरीका और है, आप सब जगह पे वन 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 रख सकते हैं, ए की जगह वन रख दो, बी की जगह वन रख दो, सी की जगह वन रख दो। अगर आप ए बी सी की जगह वन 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 रखते हैं तो हालांकि तीन ऑप्शन आपके मैच करेंगे। देखिए ये ऑप्शन मैच कर रहा है, ये ऑप्शन मैच कर रहा है, ये ऑप्शन मैच कर रहा है, बट नॉन मैचिंग आंसर आपके पास क्या आएगा, जीरो आएगा। और वन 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 पुट करने पर तीनों दो रो कॉलम कॉमन हो जाएंगे, इस वजह से इसका आंसर जीरो ही बनेगा। तो वन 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 रख करके भी आप चेक कर सकते हो। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन कह रहा है यदि तीन पेटियों में से जिनमें से तीन लाल एक हरी, भाई तीन अलग अलग पेटी हैं और तीन अलग अलग पेटियों में कुछ गेंदें रखी हुई है। दूसरी पेटी जिसमें दो लाल एक हरी, तीसरी पेटी जिसमें एक लाल तीन हरी गेंदें हैं, यादृच्छिक रूप से एक गेंद निकाली जाती है, तो दो लाल और एक हरी गेंद निकालने की प्रायिकता ज्ञात करो। देखो भाई तीन पेटी है, आपको निकालना है कि दो लाल गेंदें निकले और एक हरी गेंदें निकले, ठीक है ना, मतलब कुल मिला के दो लाल और एक हरी। तो आपके पास देखिए एक बॉल, मतलब हम हर बॉक्स से एक पेटी से, हर पेटी से एक बॉल निकाल रहे हैं, तो हमारे पास तीन केसेस बन सकते हैं, क्योंकि हमारे पास दो लाल हैं और एक हरी है। तो हमारे पास केसेस बन सकता है रेड रेड ग्रीन, या ये ना होता तो रेड ग्रीन रेड हो जाता, या ये ना होता तो ग्रीन रेड रेड हो जाता। अब आइए निकालते हैं तो देखिए पहला रेड है, okay, so red red green वाला केसेस हम सॉल्व करते हैं। देखिए तो तीन लाल एक हरी, मतलब टोटल, और कितनी गेंदें देखिए इसके पास में चार गेंदें हैं। तो पहले हम रेड निकालते हैं, रेड हमारे पास टोटल कितनी है थ्री, तो three C one out of four C one बन जाएगा। Then इसके बाद रेड निकाली तो रेड टू हो चुकी है, तो two C one out of कितना हो गया फोर सी वन, ठीक है।
ये ये किस बॉल, ये देखिए, ये ये समझिएगा, ये बैग नंबर वन, ये बैग नंबर टू और ये बैग नंबर थ्री, ऐसा है। अगर ऐसा नहीं होता तो बॉल कम होती जाती, मगर सब में चार बनी हुई है, मतलब पहले पहले बॉल से खींच, बैग से खींची, फिर दूसरे बैग से, फिर तीसरे बैग से। तो देखिए रेड रेड ग्रीन, दूसरे बैग में दो लाल हैं, तो दो में से एक लाल खींचने का तरीके कितने, two C one upon four C one. और अगले में कितने लाल हैं, देखिए अगले में अगले में एक लाल और तीन हरी गेंदें हैं, बट हमें क्या खींचना है, ग्रीन को खींचना है, तो तीन हरी में से एक हरी, थ्री सी वन अपॉन कितना हो जाएगा, फोर सी वन। तो इस तरीके से ये पहले आपने तीन बैग्स में से एक एक गेंद खींच ली। फिर दूसरा क्या अपने पास, रेड ग्रीन रेड, तो रेड का तो यही रहेगा थ्री अपॉन फोर। ग्रीन दूसरे बैग में देखिए दो ग्रीन, एक हरी और दो लाल है, है ना, तो रेड ग्रीन रेड है। दूसरे बैग में देखो, सॉरी दूसरे बैग में दो हरी और एक लाल है, तो टू में से वन खींचना है, तो two C one upon four C one. और तीसरे वाले में कितनी रेड निकालनी है, तो तीसरे वाले में एक ही रेड है, so one upon four. Last green red red, ये भी कॉम्बिनेशन हो सकता है, तो ग्रीन निकालनी है तो थ्री लाल एंड वन हरी है, सो वन अपॉन फोर। और फिर रेड निकालनी तो टू अपॉन फोर, फिर रेड निकालनी तो वन अपॉन फोर। इस तरीके से आपने सॉल्व कर लिया। थ्री टू जा सिक्स, थ्री जा eighteen upon sixty four, three two जा six upon sixty four and one two जा two upon four, four four sixty four. तो करेक्ट आंसर इसका आएगा thirteen upon thirty two. Done. चलिए दोस्तों देखिए अगला जो क्वेश्चन है वो केंद्रीय विद्यालय में कई बार पूछा गया क्वेश्चन है। The sum of the real the sum of the real values of the x satisfying this to the power this equal to one. कह रहा है कि बताइए एक्स की वो वैल्यूज बताओ जो सेटिस्फाई करे। तो दोस्तों आपको पता है कि सबसे पहली बात ये वन अगर होगा तो वन की पावर कुछ भी आएगा वन ही बनेगा, तो हम देखते हैं। और दूसरा क्या केस है, आगे समथिंग की पावर जीरो इक्वल टू क्या होता है, वन होता है। तो पहला केस हम देखते हैं कि इसकी पावर जीरो कब होगी, तो x square minus plus four x minus sixty equal to zero ले लिया, तो x square plus ten x minus six x minus sixty equal to zero, x x plus ten plus six common लेके x plus ten equal to zero, so x equal to minus ten, x equal to plus six. तो दो सोल्यूशन आ गए हमारे पास, एक आया माइनस टेन और एक आया हमारे पास प्लस सिक्स। सेकेंड केस देखते हैं, हम नीचे वाले को वन कर देते हैं, तो x square minus five x plus five plus one equal to zero, x square minus five x plus four equal to zero, x square minus four x minus x plus four equal to zero, x common लेने पर x minus four minus one, x minus four equal to zero, x equal to four आ गया, एक्स इक्वल टू वन आ गया, तो दो केस आ गए हैं, फोर भी आ गया, वन भी आ गया। अब तीसरा केस लेते हैं हम कि ये वाली चीज माइनस वन कब है, ये वाली चीज क्या है, माइनस वन कब है। तो देखिए तीसरे केस में x square minus five x plus five equal to minus one, okay. तो ये यदि माइनस वन है तो x square minus five x plus six equal to zero, दो पॉइंट हमारे पास आ गए three and two, three and two. तो अब देखो भाई माइनस वन की पावर अगर इवन नंबर होगा तो आंसर क्या निकलेगा, प्लस वन। तो मेरे पास तीन केस, दो केस आए हैं, तीन और दो, तो मैं पहले तीन रख करके देखता हूं किसमें, ऊपर वाले एक्सप्रेशन में, x square minus four x minus sixty में। तो कितना आता है, थर्टी नाइन आता है। तो थर्टी नाइन तो ऑड पावर है तो ये एक्सेप्ट नहीं करेंगे, मतलब x equal to three As a solution count नहीं होगा क्योंकि उस पर वन नहीं आ रहा है। X equal to to देखता हूं मैं तो टू की पावर में देखो क्या आएगा, टू की पावर में एक्स स्क्वायर यानी कि टू का square four plus four into two eight minus sixty, तो फोर्टी एट आ गया, वो भी माइनस का, फोर्टी एट आ गया कितना माइनस का। तो आपको पता है कि यहाँ पर देखिए आपके पास में कितना था माइनस वन, और माइनस वन की power x equal to two डालने पर कितना आ जाएगा फोर्टी एट, जो कि इवन नंबर देगा, मतलब x equal to two as a solution count करेगा। तो हमारे पास total solution minus ten six ten one और क्या हुआ टू। चलिए ऐड करते हैं तो छः और चार दस तो पहले ही कैंसिल हो गया क्योंकि हमसे सब इनका सम पूछा गया है, है ना, सम पूछा गया है, तो छः चार दस पहले से कैंसिल हो गया, फिर वन एंड टू, तो आंसर कितना आएगा इसका three is the correct answer, इसका आंसर थ्री बचेगा। Okay, so sum of the all roots equal to how much, sum of the all roots equals to, सारे रूट्स को जोड़ दिया, आंसर हमारे पास थ्री आ गया। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। देखिए एग्जाम्पलर प्रॉब्लम का क्वेश्चन है, कह रहा है to fill the twelve vacancies there are twenty five candidate, twenty five candidate आए हैं, ट्वेल्व वैकेंसीज को भरा जाना है। कह रहा है if three reserve are three of the vacancies are reserve for the schedule caste, मतलब ट्वेल्व में से जो तीन वैकेंसीज हैं वो रिजर्व हैं शेड्यूल कॉस्ट के लिए और बाकी के जो नाइन वैकेंसीज हैं वो अनरिजर्व हैं। Okay, schedule caste while the rest are all open, number of vacancy in which they can be filled, they can selection is made is five C three multiply by twenty C nine. देखो भाई साहब, सबसे पहले क्या है, देखो ये थ्री रिजर्व है बट इनमें से कोई रिजर्व नहीं है, ऐसा नहीं कहा है कि ये वाली किसी के लिए रिजर्व है, अनरिजर्व है ये, ये, ये जनरल नहीं है, जनरल भी नहीं है, ये क्या है अनरिजर्व है। तो सबसे पहले थ्री सेलेक्ट करनी है आपके पास। तो टोटल देखिए अपने पास क्या है, आपके पास टोटल देखिए 25 कैंडिडेट है, five are from schedule caste, तो पांच में से तीन का सिलेक्शन कितना होगा five C three, five C three. तो टोटल पहले पांच में से तीन, मतलब पांच लोग आए हैं, वो थ्री को आप रिजर्व कैटेगरी में डाल दो तो तीन लोग हो गए। अब तीन लोग तो सेलेक्ट हो गए बट दो लोग बच गए हैं, वो दो लोग किस में फाइट करेंगे, वो जन अनरिजर्व कैटेगरी में भी फाइट करेंगे। ओके, तो अनरिजर्व के टोटल कैंडिडेट कितने आए थे, देखो 25 में से पांच थे वो लोग, ओके रिजर्व कैटेगरी वाले, तो 20 ये और दो इधर से जो बच करके आ गए, कितने हो गए 22। अब 22 में से कितने लोगों को ऑप्ट करना है, नौ लोगों को। कितने लोगों को ऑप्ट करना है, नौ लोगों को, क्योंकि टोटल 12 वैकेंसी है जिसमें से थ्री रिजर्व के लिए है, तो इधर कितनी बची नाइन। सो कितना हो जाएगा अपने पास में, अपने पास टोटल लोग कितने हो गए, यहाँ पे कितने थे अपने पास में 22 थे ना, नहीं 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 25 कैंडिडेट आए थे और 12 वैकेंसी थी, तो 25 में से थ्री इधर चले गए हैं, तो ये थ्री सेलेक्ट हो जाएंगे। तो यहां पर कितने बचेंगे अपने पास में, <clears throat> यहां पर अपने पास में बचेंगे 22। हाँ सही तो बोल रहा हूं मैं, तो 22 बचेंगे, उसमें से 9 को सेलेक्ट करना है, सो 22 सी नाइन। तो करेक्ट आंसर कितना होगा, देखिए फाइव सी थ्री और उसके बाद 20 वो वाले जो जनरल अनरिजर्व ऑलरेडी वेट कर रहे हैं और दो जिनका सिलेक्शन नहीं हुआ है वो लोग भी आके फाइट करेंगे इसमें। So 20 plus two twenty two C nine. So correct answer equal to five C three multiply by twenty two C nine. Done.
चलिए अगला देखते हैं। अगला क्वेश्चन है कि अनुक्रम आपके पास a n is equal to है log one upon n. So so simple है भाई, एन की जगह इन्फिनिटी कर दो चेक करने के लिए, लॉग सीरीज है ये, और लॉग वन अपॉन इन्फिनिटी मतलब बन जाएगा लॉग जीरो, और लॉग जीरो की जो वैल्यू हुआ करती है वो क्या होती है, माइनस इन्फिनिटी होती है। सो माइनस इन्फिनिटी कैसी सीरीज जाएगी, एक अपसारी की सीरीज जाएगी, अपसारी यानी divergent. Okay, so this series will be a divergent series. चलिए आइए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कहा गया है, चार सदस्यों के परिवार में से केवल दो सदस्यों का जन्मदिन रविवार को होने की प्रायिकता। तो रविवार कितने दिन पड़ता भाई, एक दिन। तो रविवार की प्रायिकता क्या होगी, एक बटे सात, और बाकी कितने दिन होंगे, छह बटे सात। अब चार टोटल सदस्य हैं, मतलब n equal to number of trial चार हैं, जिसमें से सक्सेस दिलानी कितने को, दो को, तो दो को विजयश्री दिलानी, तो क्या तरीका होगा, फोर सी टू, सफलता की पावर, सफलता क्या है, एक बटे सात, प्रोबेबिलिटी ऑफ सफलता की पावर कितने लोग, दो लोग, और असफलता कितने हो गए भाई, चार में से दो लोग का जन्मदिन अगर रविवार को पड़ गया तो बाकी कितने लोग हो गए, दो लोग। तो ये आंसर आएगा four C two one upon seven की power two and six upon seven की पावर टू। तो ये बर्नौली ट्रायल से क्वेश्चन हो गया। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए। अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है, समांतर श्रेणी में पांच संख्याएं हैं जिनका योग 25 है और गुणनफल 2520 है। यदि इन पांच संख्याओं में से एक माइनस एक बटे दो है तो इनमें सबसे बड़ी संख्या क्या होगी, ये पूछा जा रहा है। तो चलिए ये क्वेश्चन को मैं आपको किसके लिए दे रहा हूं, एज अ होमवर्क आप इस क्वेश्चन को करके मुझे बताएंगे कि इसका आंसर क्या होगा। चलिए देखिए अगला क्वेश्चन है जो कि श्रेणी से है। क्वेश्चन कह रहा है यदि ए तथा बी के मध्य में H one, H two, H N, N धनात्मक माध्य हैं तो इस एक्सप्रेशन का मतलब क्या होगा, इस एक्सप्रेशन की वैल्यू क्या होगी, n, n minus one, two N या इनमें से कोई नहीं। तो देखिए मैं मान लेता हूं कि मैं, मैं मेरे को ऐसे याद रहता है कि मेरे पास कोई एपी है दो चार छः आठ दस। ओके, कितने पद है देखिए इसमें कितने समांतर माध्य हैं, एक दो तीन समांतर माध्य हैं। पहला पद इसका दो है और इसका अंतिम पद यानी कि एक दो तीन चार पांचवा पद दस है। तो मैं क्या करूंगा, इस सीरीज को मैं पलट दूंगा। तो समांतर श्रेणी को पलटने पर जो श्रेणी बनती है वो क्या होती है, हरात्मक श्रेणी। तो श्रेणी पलट दी तो ये हो गया एक बटे दो, एक बटे चार, एक बटे छह, एक बटे आठ और एक बटे दस। ये मेरे पास श्रेणी हो चुकी है। अब इनका कहना है एच वन मतलब पहला हरात्मक माध्य प्लस ए, तो पहला हरात्मक माध्य कितना है एक बटे चार और ए कितना है एक बटे दो, और नीचे है एच वन माइनस ए मतलब इसी का उल्टा एच वन माइनस ए, और इधर कितना है एच एन प्लस बी मतलब अंतिम हरात्मक माध्य कितना है एच थ्री है जो कि one upon eight plus B upon one upon eight minus ten. इसको हल कर लीजिए, देखिए ऊपर आएगा तीन बटे चार और नीचे आएगा कितना माइनस एक बटे चार, चार से चार कैंसिल, तीन बटे माइनस एक माइनस तीन हो गया। इधर कितना आ गया देखिए सॉल्व करने पर पाँच आठ और दस का एलसीएम होएगा चालीस, और पाँच प्लस चार पाँच माइनस चार अपॉन चालीस तो ये कितना हो गया नाइन, और नाइन में से थ्री गए तो कितना हो गया सिक्स। अब ऑप्शन कह रहा बताइए कौन सा आंसर सही है। तो देखिए एन आपके टोटल कितने माध्य थे, तीन माध्य थे, तो एन की जगह थ्री रखने पर देखो कौन सा करेक्ट आंसर दे रहा है, टू करेक्ट आंसर दे रहा है because two into three equal to six, तो करेक्ट आंसर इसका कितना होगा बी ऑप्शन या टू ऑप्शन।
चलिए देखिए अगला सवाल बहुत ही इजी है और कह रहा लगातार पंद्रह सम संख्याओं के सेट का औसत चौंसठ है। कह रहा पंद्रह संख्याएं हैं, उनका औसत चौंसठ है। इस सेट से संबंधित सबसे बड़ी संख्या और सबसे छोटी संख्या के बीच का अंतर क्या होगा। देखिए आपके पास कह रहा पंद्रह संख्याएं हैं और पंद्रह संख्याएं हैं, सम संख्याएं हैं, तो पंद्रह सम संख्याओं में टोटल, जैसे मान लेता हूं मैं कोई संख्या टू एन है, क्या मान लिया मैंने कोई संख्या टू एन, अब टू एन है, टू एन बीच का नंबर हो गया, तो टोटल पंद्रह चाहिए, तो सात इधर कर दो और सात इधर कर दो, तो इधर वाली जो संख्या होगी वो कितनी होगी टू एन प्लस चौदह, और इधर वाली संख्या कितनी होगी टू एन माइनस चौदह, क्योंकि दो दो का कॉमन डिफरेंस है और सात संख्याएं हैं, तो इधर टू एन प्लस चौदह, इधर टू एन माइनस चौदह। अब कह रहा है सबसे बड़ी यही ना होगी, सबसे बड़ी ये वाली होगी, सबसे छोटी ये वाली होगी, तो अंतर पूछ रहा है, तो टू एन प्लस चौदह और माइनस का टू एन माइनस चौदह, तो हल कर दिया तो टू एन से टू एन कैंसिल हो गया, और चौदह और चौदह कितना हो गया अट्ठाईस, तो करेक्ट आंसर इसका कितना होगा ट्वेंटी एट। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए, यहाँ पर अगला जो क्वेश्चन दिया गया ये भी एपीजीपी एचपी के कंसेप्ट से मैं क्वेश्चन पढ़ देता हूँ। कह रहा है अगर ए की power x equal to B की power x equal to C की पावर, सॉरी ए की power x equal to B की power y equal to C की power z equal to D की पावर you है, और ए बी सी डी अगर गुणोत्तर श्रेणी में है तो आपको बताना है एक्स वाई जेड और यू किसमें होंगे। तो देखिए ए की पावर एक्स, बी की पावर वाई, सी की पावर जेड, डी की पावर you का जो मान है वो किसके बराबर है, टी के बराबर है। ये जो मान है वो किसके बराबर है, हमने मान लिया कि ये जो मान है वो किसके बराबर है, टी के बराबर है। Okay, so A equal to कितना बनेगा, टी की पावर एक्स, ये बनेगा टी की पावर वाई, ये बनेगा टी की पावर जेड और ये बनेगा टी की पावर you. तो ए बी सी डी के मान आ गए हैं। अब देखो अगर ये समांतर श्रेणी में तो ए कितना होगा ए आर, बी कितना होगा ए, सॉरी ए कितना होगा ए ही होगा, बी होगा ए आर, सी होगा ए आर स्क्वायर और डी कितना होगा ए आर क्यूब। तो इस तरीके से आपके पास बी का मान कितना आ चुका है, ए आर आ चुका है, और यहाँ पे ए इक्वल टू कितना पुट कर सकता हूं मैं, ए पुट कर सकता हूं मैं टी की पावर एक्स, तो, तो ए की वैल्यू है टी की पावर एक्स। तो इस तरीके से यदि मैं देखूं b equals to A R है तो टी, बी की वैल्यू कितनी है, टी की power one upon y is equal to T की power one upon x into कितना आर। तो यहां से आर की वैल्यू कितनी आ जाएगी, यहां से आर की वैल्यू आ जाएगी, ये देखिए यहां से आर की वैल्यू आ जाएगी टी की power one upon y minus one upon x, क्योंकि डिवाइड कर देंगे तो टी की power one upon y minus one upon x आ जाएगा। ये कैसे कर लिया हमने, बी से ए में डिवाइड कर दिया। अगला टर्म देखिए, अगर मैं सी से बी में डिवाइड करता हूं तो सी कितना मेरे पास में ए आर स्क्वायर और बी कितना मेरे पास ए आर, ए से ए कैंसिल हो गया, कितना बचा आर। सी की वैल्यू आएगी कितनी, देखिए सी की वैल्यू टी की पावर वन बाई जेड और ए बी की वैल्यू टी की पावर वन बाई वाई, तो टी की पावर वन बाई जेड में से वन बाई वाई को सब्ट्रैक्ट किया तो कितना आ गया यहाँ पे वन अपॉन are. तो देखिए सॉरी are आएगा, वन अपॉन are नहीं आएगा। ओके देखिए यहाँ पे आर की वैल्यू दो आ रही है, एक ये आ रही है और एक ये आ रही है, ठीक है ना। तो यदि दोनों आर सेम है और तो दोनों आर सेम है तो आप क्या लिख सकते हो, टी की power one upon y minus one upon x equal to T की power one upon z minus one upon y. अब मैं दोनों पावर्स को कंपेयर करा दूं तो one upon y minus one upon x equal to one upon z minus one upon y.
Okay, so आपके पास कितना आ जाएगा, two upon y equal to हो जाएगा one upon x plus one upon y. ये किसकी प्रॉपर्टी है, ये जीपी की प्रॉपर्टी है, मतलब एक्स वाई जेड के, सॉरी जीपी बोल गया, माफ कीजिएगा, एचपी हरात्मक श्रेणी की प्रॉपर्टी है। तो to up x Y Z किस में है, हरात्मक श्रेणी में है। इसी तरीके से एक्स वाई जेड हरात्मक श्रेणी में आएंगे। इसी तरीके से बाद के तीन के लिए कर दो आपके पास, तो वाई जेड और यू भी किस में आएंगे, हरात्मक में आएंगे। इस तरीके से एक्स वाई जेड यू किस सीरीज में होंगे, हरात्मक श्रेणी में ही होंगे। देखिए यदि आपको पिछले बार अच्छा ना दिखा हो तो यहाँ पे मैंने थोड़ा डिटेल में सॉल्व किया है कि t की पावर y माइनस टी की पावर वन अपॉन एक्स, मतलब दूसरे में से पहले टर्म को डिवाइड किया है ए आर अपॉन ए, सो कितना बच गया, आर है। और दूसरे वाले में देखिए एक और तरीका है कि अगर आप थर्ड वाले में से फर्स्ट वाले को डिवाइड कर देंगे, या थर्ड वाला टर्म कितना है ए आर स्क्वायर अपॉन कितना ए कर देंगे, ओके। और ये आपके पास कितना था, ये आपके पास था टी की पावर वन बाई एक्स, और ये आपके पास कितना था, ये आपके पास था टी की पावर वन बाई जेड। तो ये कितना आ जाएगा, one upon z minus one upon x equal to T की पावर आर स्क्वायर है। देखो भाई आर स्क्वायर है ना, तो आर स्क्वायर आपके पास आर कितना आ चुका है, आर आ चुका है आपके पास टी की power one upon y minus one upon x, तो आर स्क्वायर करोगे तो टी की power two one upon y minus one upon x, T से टी कैंसिल करके आप ऐसे भी सॉल्व कर सकते हो। एक तरीका ये भी है एलिमिनेशन का, बाकी मर्जी आपकी, कोई फर्क नहीं पड़ता है, आपको आंसर जल्दी आ ही जाएगा। चलिए देखिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। यहाँ पर इंटीग्रेशन करना है जीरो से लेकर टू के बीच में x square minus three x plus two का। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, एक्स इसको ब्रेक कर लेंगे तो ये हो जाएगा अपने पास में एक्स माइनस टू और एक्स प्लस वन। अब हम लिमिट ब्रेक कर देंगे क्योंकि हमारे पास दो फंक्शन है, एक ब्रेक होगा एक्स इक्वल टू वन पर, एक ब्रेक होगा एक्स इक्वल टू टू पर, तो लिमिट हमारी ब्रेक होगी जीरो से लेकर वन और वन से लेकर टू। तो देखिए एक्स इक्वल टू वन के लिए यहाँ पर ये फंक्शन निगेटिव आएगा, एक्स माइनस टू निगेटिव आएगा, but x equal to zero से लेके वन के लिए ये भी निगेटिव आएगा। ओके, तो पहला वाला फंक्शन देखिए हमारे ये भी निगेटिव आ रहा है जीरो से वन में, एक्स माइनस टू भी निगेटिव आ रहा है और एक्स माइनस वन भी निगेटिव आ रहा है, तो कोई फर्क नहीं पड़ेगा, इसका भी निगेटिव साइन इसका भी निगेटिव साइन दोनों मल्टीप्लाई हो जाएगा, तो क्या बन जाएगा एक्स माइनस टू और एक्स माइनस वन। अब वन से लेके टू के लिए देखते हैं, तो वन से लेके टू के लिए वन के वन से टू के बीच का कोई पॉइंट ले लीजिए, तो देखिए एक्स माइनस टू तो आपको निगेटिव प्रोड्यूस करेगा, बट एक्स माइनस वन आपको प्लस प्रोड्यूस करेगा। तो इसलिए आपको क्या करना है, एक्स माइनस टू को जैसे मैंने यहाँ सोल्यूशन में टू माइनस एक्स रख दिया है, या आपको एक काम करना है कि पहले वाले में जीरो से लेके वन में आपको एक्स माइनस वन और एक्स माइनस टू ही लेके चलना है, बट दूसरे वाले में आपको क्या लेके चलना है, minus of x minus two और एक्स माइनस वन और लिमिट रहेगी वन से लेके टू। बस इसके बाद कुछ भी नहीं है, सिंपली इसको ओपन करके आप सॉल्व कर दीजिए, आपके पास आंसर आएगा, सोल्यूशन दिया हुआ देख सकते हैं आप लोग। चलिए देखिए अगला क्वेश्चन आया है cosec inverse one, cosec inverse x equal to cosec inverse a plus cosec inverse b, तो आपको x की वैल्यू फाइंड करनी है। देखिए कैसे फाइंड करेंगे, कॉसेक इनवर्स x को मैं लिख सकता हूँ sine inverse one upon x और इसको लिख सकता हूँ sine inverse one upon a plus sine inverse one upon b. अब साइन इनवर्स एक्स और साइन इनवर्स बी का फॉर्मूला होता है, लगा दूंगा one upon a under root one minus b square plus one upon b under root one minus a square.
और ये कितना आ जाएगा? One upon A B, root खुलने के बाद B square minus one upon A B और A square minus one upon A B दोनों को सॉल्व कर दिया तो ए स्क्वायर माइनस वन और B square minus one upon A B reciprocal कर दीजिए तो ए बी ऊपर आ जाएगा और अंडर रूट में A square minus one plus B square minus one, यही आपका सोल्यूशन होगा। चलिए देखिए अगला क्वेश्चन है समीकरण निकाय, ये आपके पास सिस्टम ऑफ इक्वेशन दिया गया, कह रहा है इसका अद्वितीय हल होगा। तो सबसे पहले इसका आप कोफिशिएंट मैट्रिक्स बना लीजिए तो वन जीरो वन, फिर इसके बाद आएगा ए वन जीरो और थ्री वन बी, ओके बी है कि सिक्स है, यस बी है। अब कह रहा है कि यदि ये मैट्रिक्स दिया गया है तो कह रहा है इसका अद्वितीय हल होगा। आपको पता है अद्वितीय हल होने के लिए डिटर्मिनेंट जो होना चाहिए वो जीरो के इक्वल नहीं होना चाहिए, तो डिटर्मिनेंट जीरो के इक्वल नहीं होना चाहिए। इसको मैं हल करता हूं तो one into one into B और फिर भी यहाँ पे कितना आ जाएगा, जीरो हो जाएगा, फिर वन के बाद आ जाएगा वन थ्री वन वन जा वन और थ्री वन जा थ्री, ओके। सो अपने पास में कितना आ जाएगा, b plus A minus three is not equal to zero, मतलब a plus B is not equal to three. ये कंडीशन बन गई कि ए प्लस बी का योग जो है थ्री के इक्वल नहीं होना चाहिए। तो आइए ऑप्शन में देखते हैं कि कौन सा ऐसा सोल्यूशन है कि ए प्लस बी का योग थ्री के इक्वल नहीं है। तो ये भी थ्री के इक्वल योग दे रहा है तो ये नहीं होगा, ये भी योग थ्री दे रहा है तो ये भी नहीं होगा, ये भी योग थ्री दे रहा है तो ये भी नहीं होगा। तो करेक्ट आंसर क्या होगा आपका, C option one comma one. चलिए देखिए अगला क्वेश्चन करते हैं। अगला क्वेश्चन कह रहा है suppose for every integer n, n से लेके एन प्लस वन तक अगर आप जाते हो तो f x equal to n square होता है, तो बताइए माइनस टू से लेके फोर एफ एक्स क्या होगा। मतलब फंक्शन कुछ भी दिया हो आपके पास क्या आता है, एन स्क्वायर आ जाता है। तो हम क्या करते हैं, इसको हम ब्रेक कर लेते हैं, माइनस टू से लेकर के थ्री, फिर माइनस थ्री से लेके four, sorry minus three, minus two से लेके माइनस वन जाएगा बच्चों, ऊपर बढ़े, आगे बढ़ेगा, फिर माइनस वन से लेकर के जाएगा जीरो, और फिर जीरो से लेके वन, और वन से लेके टू, और टू से लेके थ्री, और थ्री से लेके फोर। टोटल अपने पास एक दो तीन चार पाँच छः पेयर बन चुके हैं। अब देखिए क्या करता है ये, कह रहा है कि यदि ऐसा होता तो नीचे वाले का स्क्वायर, तो यहाँ पे देखिए नीचे वाला क्या है, माइनस टू, तो पहले बनेगा माइनस टू का स्क्वायर, फिर माइनस वन का स्क्वायर, फिर जीरो का स्क्वायर, फिर वन का स्क्वायर प्लस टू का स्क्वायर प्लस थ्री का स्क्वायर। तो माइनस टू का स्क्वायर फोर वन जीरो और one four nine total add करेंगे तो आंसर कितना आ रहा है, नाइनटीन। तो इसका करेक्ट आंसर होगा नाइनटीन। ये भी बहुत ईजी क्वेश्चन है। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए, कह रहा है if y is equal to x such that x is a positive factor of the number two to the power p minus one multiply two की power p minus one where two की power p minus one is a prime number. तो बताइए y का रोस्टर फॉर्म क्या होगा। देखिए क्या कह रहा है कि टू की power p minus one prime number है, तो अगर टू की power p minus one prime number है, ओके, टू की पावर p prime number है, तो इस समय प्राइम नंबर क्या होते हैं भाई, प्राइम नंबर सबसे छोटा होता है दो, दो के बाद क्या होता है थ्री होता है, ओके, फिर क्या होता है अपने पास में थ्री के बाद में क्या होता है अपने पास में फाइव होता है। तो इस तरीके से देखिए आपने क्या यहाँ पे पी के क्या वैल्यूज लिए होंगे, दो लाने के आप पी की वैल्यू वन लिए होगे, क्योंकि टू की power one minus one equal to two, तो मतलब पी की पहली वैल्यू क्या रही होगी, वन रही होगी। अगर आप पी की वैल्यू वन रखते हैं तो देखिए यहाँ पे टू की पावर यहाँ पे भी आपको पुट करना पड़ेगा क्योंकि ये भी इस फैक्टर है इसका। तो टू की पावर वन माइनस वन कितना हो जाएगा, टू की पावर जीरो, तो ए का आंसर कितना आएगा, इसके फैक्टर्स जो आएंगे कितना आएगा, वन आएगा। अगला, जिस समय टू की power p minus one three है उस समय पी की वैल्यू क्या रही होगी, देखो तो टू की पावर टू माइनस वन करने पर फोर आया होगा, तो पी की वैल्यू फोर रही होगी। तो यहाँ पे फोर माइनस वन करोगे तो टू की पावर, सॉरी फोर नहीं थ्री रही होगी। यहाँ पे देखिए टू की पावर पी बैठा है तो टू की पावर टू रही होगी, two minus one equal to three, तो टू रही होगी, पी की वैल्यू टू रख दीजिए, तो टू की पावर यहाँ पे टू माइनस वन, तो two minus one equal to कितना आ गया, टू की पावर वन। तो आप देख रहे हैं यहाँ पे पी की जितनी पावर्स बढ़ती जा रही हैं वो आपके प्राइम नंबर्स निकलते जा रहे हैं, और यही पी की पावर को यदि आप यहाँ पर ला रहे हो तो पी की टू की इंक्रीजिंग पावर बनती जा रही है, मतलब वन टू, टू की पावर टू, टू की पावर थ्री, टू की पावर पी माइनस वन, इस तरीके से इसके इतने फैक्टर्स निकलेंगे टू की पावर वाले। और एक आपके पास में जो प्राइम नंबर दिया गया वो क्या है, टू की पावर पी माइनस वन, क्योंकि ये प्राइम नंबर है, ओके, सो ये सारे प्राइम नंबर को रिप्रेजेंट कर रहा है, तो इसके फैक्टर्स जो निकलेंगे रोस्टर फॉर्म में वन टू लेकर के अप टू टू की power p minus one and two की पावर पी माइनस वन। बच्चों यहाँ पे ध्यान रखिएगा कि दोनों चीजें अलग अलग है। ये जो दिया गया है पहला वाला, ये टू की पावर पी माइनस वन है, और जो प्राइम नंबर होता है वो होता है टू की पावर पी और माइनस का वन फॉर्म में, तो इसमें माइनस वन प्राइम नंबर वाले में नीचे हुआ करता है। चलिए देखिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। कह रहा find the differential coefficient of the function cot inverse one minus x square one one plus x square minus x, तो विद रिस्पेक्ट टू एक्स। तो वैसे हम इसको पलट करके टेन के फॉर्म में भी कर सकते हैं, बट हम इसको चलिए सॉल्व करते हैं। Cot inverse one plus x square minus x में एक्स की जगह मैं टेन थीटा पुट करता हूं तो one plus tan square theta equal to sec theta बन जाएगा, sec theta minus tan theta जो कि बन जाएगा cot inverse one upon cos theta minus sine upon cos, तो ये बन जाएगा one minus sine upon cos cot inverse. अब इसको सॉल्व कर देंगे तो ये क्या बन जाएगा, वन माइनस साइन थीटा का होल स्क्वायर। इसको मैंने ट्रिकी तरीके से सॉल्व किया जिससे आपको मेहनत ना करनी पड़े। हालांकि इंटरवल की डिमांड इस क्वेश्चन में होनी चाहिए, इंटरवल से ये क्वेश्चन बिल्कुल परफेक्ट होगा। तो cot inverse under root one minus sine theta का square upon under root one minus sine square theta, इसको मैंने ब्रेक कर दिया one minus sine theta one plus sine theta से, तो एक फैक्टर से एक फैक्टर कैंसिल हो गया, ऊपर बच गया one minus sine theta upon नीचे बन गया वन प्लस साइन थीटा। पलटने पर मैंने टेन इनवर्स की फॉर्म में ला दिया one plus sine theta upon one minus sine theta. चलिए अब देखिए, अब इसके बाद में हम क्या करते हैं, देखिए यहां तक हम ला चुके थे। अब इसके बाद देखिए वन प्लस साइन थीटा को मैं लिख सकता हूं cot theta by two plus sine theta by two का होल स्क्वायर, और इसको नीचे लिख सकता हूं cot theta by two minus sine theta by two का होल स्क्वायर। ये तो आपने प्रैक्टिस कर रखी होगी। रूट से इनके स्क्वायरिंग टर्म्स हट जाएंगे, cot theta by two plus sine theta by two, नीचे cot theta by two minus sine theta by two, जिसको कि साइन से डिवाइड कर, कॉस से डिवाइड करने पर one plus tan theta by two upon one minus tan theta by two, जो कि बन जाएगा tan pi by four plus theta by two. Tan से टेन कैंसिल हो गया, tan one plus pi by four plus theta by two आ गया, और Pi by four का differentiation zero, one by two बाहर लिया और थीटा की वैल्यू क्या है? टेन इनवर्स एक्स, तो आंसर आ गया one by two, one upon one plus x square. चलिए अगला क्वेश्चन देखिए, यहाँ पे कह रहा है कि यदि log x base पर x है, y है, log z base x है एंड log y base पर z है, गुणेतर श्रेणी में है, तो x cube y cube z cube समांतर श्रेणी में है। मतलब ये तीनों टर्म आपके पास जीपी में है और ये तीनों टर्म आपके पास एपी में है और x into y into z equal to sixty four है, तो x y z क्या होगा? तो ऑप्शन पर ज़्यादा अच्छा बेस क्वेश्चन जाएगा। ये देखिए x into y into z equal to sixty four है, तो पहले चेक करिए कि किसमें x into y into z sixty four नहीं आ रहा, उसको हम आउट कर देंगे। तो एट फोर जा थर्टी टू, टू जा सिक्सटी फोर इसमें भी आ रहा है, सिक्सटीन फोर जा सिक्सटी फोर इसमें भी आ रहा है और इसमें तो आ ही रहा है। अब इसके बाद देखिए क्या कह रहा है कि x का क्यूब, y का क्यूब, z का क्यूब क्या है, समांतर श्रेणी में, एपी में है, तो तीनों का क्यूब निकाल लीजिए। देखिए एट हो जाएगा, टू का टू फोर एट का क्या हो जाएगा, टू का इसका सिक्सटी फोर और इसका फोर का सिक्सटी फोर और एट का कितना हो जाएगा भाई साहब, एट का क्यूब होता है five hundred twelve. Okay, two four four का क्यूब बोला है ना, फोर का क्यूब सिक्सटी फोर एंड एट का कितना होता है, यस फाइव हंड्रेड ट्वेल्व। अब कह रहा है इसमें यस, अगला देखिए, अगला है फोर फोर फोर, तो sixty four sixty four sixty four. Then इसके बाद कह रहा है कौन सा नंबर है, one four sixteen. Okay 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 okay. देखिए यहाँ पे मैंने क्या करा है, यहाँ पे मैंने नंबर ऐसे अरेंज कर दिए, तो कोई गलती नहीं करी है। एट मैंने पहला नंबर लिया टू फोर एट, तो टू का क्यूब एट, फिर सिक्सटी फोर, फिर फाइव हंड्रेड ट्वेल्व, फिर फोर फोर फोर, और फिर इसके बाद मैंने करा है लास्ट में किसका, वन फोर सिक्सटीन का, तो वन फोर और सिक्सटीन लास्ट में लिया, तो वन का क्यूब कितना होता है, वन ही होता है। ओके, फोर का क्यूब कितना होता है, सिक्सटी फोर, और सिक्सटीन का क्यूब कितना होता है, फोर जीरो नाइन सिक्स। अब कह रहा है कि ये जो नंबर है x cube y cube z cube समांतर श्रेणी में है, तो आप देखिए ध्यान से, ना तो ये नंबर एपी बना रहा है, ना तो लास्ट वाला नंबर एपी बना रहा है, केवल बीच वाला नंबर आपका क्या बना रहा है, एपी बना रहा है। तो करेक्ट आंसर इसका क्या होना चाहिए, फोर फोर फोर, क्योंकि ये सारी कंडीशन सेटिस्फाई कर रहा है, तो इसका आंसर होगा फोर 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 करेक्ट। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए, अगले क्वेश्चन में कहा गया if sine three A equal to one then the how many distinct values of sine A. देखिए यहाँ पर आपसे साइन ए की वैल्यू पूछी है और जो साइन ए होता है वो माइनस वन से लेके प्लस वन के बीच में लाई करता है, बस ये ध्यान रखिएगा। बहुत सारे बच्चे लोग इसको समझते हैं ए की वैल्यू के लिए तो वो इंटरवल ढूंढते हैं, बट याद रखो यहाँ पे साइन ए पूछा गया है। तो sine three equal to one आप जानते हैं, साइन थ्री इक्वल टू होता है three sine A minus four sine cube A. Sine A को एक्स ले लीजिए तो इक्वेशन बन जाएगी three x minus four x cube equal to one. इसको मैं लिखूंगा वन के इस तरफ ला करके, तो four x cube minus three x plus one equal to zero, और इसको सॉल्व करने पर मेरे पास ये फैक्टर्स बनते हैं। तो एक रूट मेरे पास कितना आएगा, x plus one equal to zero, यानी कि x equal to minus one, और एक्स क्या है, साइन ए।
तो sine A equal to minus one जो कि वैलिड आइडेंटिटी है। अब इसके बाद दूसरा पार्ट है two x square plus x minus one equal to zero, जिसको सॉल्व करने पर आता है x equal to minus one जो कि ऑलरेडी आ चुका है। दूसरा आता है two x equal to one यानी x equal to one by two. Okay, so दो सोल्यूशन यहाँ पे, क्योंकि एक सोल्यूशन तो रिपीट हो गया, टोटल तीन बन रहे थे मगर एक तो दो तो रिपीट हो चुके हैं, तो दो रिपीट वाले और एक नॉन रिपीट वाला। ओके, तो रिपीट वाले को हम एक ही केस गिनेंगे अगर अलग अलग तरीके से। आंसर क्या है, एक वन आया है, एक वन आया है, एक और कितना है, एक वन बाई टू आया है। तो टोटल काउंटिंग में कितने सोल्यूशंस आएंगे, तीन, दो सोल्यूशंस माने जाएंगे। ओके, क्योंकि रिपीट हो रहा है, रिपीट को हम नहीं गिनते, तो यहाँ पे दो सोल्यूशंस होंगे। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि अगर किसी त्रिभुज एबीसी में कॉट ए, कॉट बी और कॉट सी समांतर श्रेणी में है तो A square B square C square, तो मतलब आपके पास कॉट की टर्म दी गई है और आपको कहाँ जाना है, A square B square C square में जाना है। तो कॉट हम जानते हैं कॉस अपॉन साइन होता है, तो अगर ये समांतर श्रेणी में है तो cot B upon cot B minus cot A equal to cot C minus cot B. तो क्या करेंगे हम, cos B upon sine B minus cos A upon sine A is equal to cos C upon sine C minus cos B upon sine B. अब यहाँ पे कॉस बी की वैल्यू रख दीजिए तो A square plus C square minus B square upon two A C, और साइन बी क्या हो जाएगा, आप जानते हो sine B upon B is equal to K होता है, तो यहाँ पे साइन बी की वैल्यू हो गई कितनी, के बी। इसी तरीके से कॉस ए की value B square plus C square minus A square upon two B C into कितनी हो जाएगी, के ए। इसी तरीके से कॉस सी की वैल्यू इक्वल टू के बाद यहाँ पे देखिए, यहाँ पे इक्वल आएगा, इक्वल आएगा और cos C equal to A square plus C square, A square plus B square minus C square upon कितनी हो जाएगी यहाँ पे टू ए, देखिए कॉस सी है ना, तो टू ए बी और यहाँ पे क्या आ जाएगा के सी, जो हमने वैल्यू रखी है कॉस साइन सी की, और यहाँ पे कितना है ए स्क्वायर प्लस, यहाँ पे तो माइनस है ये, A square plus C square minus B square और टू ए सी के बी। तो देखिए के के कॉमन लेके सबसे काट दीजिए, क्योंकि आपका वैसे ही ए बी सी बन गया, टू भी कॉमन लेकर के काट दीजिए, तो टू भी आपने कॉमन लेकर के काट दिया, और ऊपर अब जो टर्म बचेंगे उनको सॉल्व कर दीजिए। तो ऊपर टर्म के बाद सॉल्व करने के बाद आपके पास ये स्ट्रक्चर आएगी, A square plus C square equal to two B square. ये देखिए A square plus C square equal to two B square, जिससे पता चल रहा है कि ए स्क्वायर बी स्क्वायर और सी स्क्वायर किसमें है, ये समांतर श्रेणी में है। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए। क्वेश्चन कह रहा है if less than type of ogive and more than type of ogive intersect at the point of twenty point twenty point five comma fifteen point five, तो बताइए कि मीडियन क्या होगी। तो देखिए भाई ये दोनों लेस देन ओजीव है, ये ऊपर से नीचे जा रहा है और नीचे से ऊपर आ रहा है, लेस देन ऊपर से नीचे आता है और मोर देन जो होता है, सॉरी लेस देन नीचे से ऊपर आता है और मोर देन जो होता है ऊपर से नीचे आता है। तो ये दोनों जहाँ पे कट करते हैं उसको हम क्या बोलते हैं, मीडियन बोलते हैं उस पॉइंट को। मगर वो मीडियन पॉइंट हमेशा डेटा के कॉरस्पॉन्डिंग निकलता है। डेटा एक्स एक्सेस में जो चलता है वो एक्स आई होता है, तो एक्स एक्सेस का डेटा यहाँ पे क्या है ट्वेंटी पॉइंट फाइव, तो करेक्ट आंसर इसका कितना होगा, ट्वेंटी पॉइंट फाइव होगा इसका करेक्ट आंसर।
चलिए एक और क्वेश्चन देखते हैं। देखिए यहाँ पे क्वेश्चन क्या दिया गया है, ये क्वेश्चन दिया गया है if one plus x की power n equal to sigma r equal to zero से लेके एन तक एन सी आर एक्स की पावर are, मतलब एक सिंपल आपको सीरीज दे दी है कि एन सी जीरो एक्स की power zero plus N C one x की power one plus N C two x की पावर टू, ये सीरीज है। तो कह रहा है कि one plus N C one upon C zero, one plus C one upon C zero, देखो कुछ ना लगाओ तो ये पता होगा आपको एन लगाया जाता है, plus one plus N C two upon N C one dot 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 one plus N C N upon N C N minus one कह रहा है। तो बताइए इसका मान क्या होगा। और चार ऑप्शंस आपके पास में दिए हैं, तो इसको करने का बेस्ट तरीका कि आप कहीं तक भी एन को सपोज कर लो। ओके, तो जैसे मान लीजिए मैंने यहाँ पे टू के लिए सपोज कर लिया, एन इक्वल टू मैंने टू के लिए सपोज कर लिया, तो अगर मैं एन इक्वल टू टू के लिए सपोज करता हूँ तो मेरा जो एंथ टर्म आएगा क्या बनेगा, एन सी एन यानी कि टू सी टू। तो बेस्ट है मेरी जो सीरीज बनेगी कैसे बनेगी, टू सी टू तक बनेगी। तो चलिए एन इक्वल टू टू के लिए सपोज करता हूं तो मेरे पास कितने टर्म बनेंगे, देखो यहाँ पे पहला टर्म बनेगा one plus two C one upon two C zero और अगला बनेगा one plus two C two upon two C one. देखिए खत्म हो गया क्योंकि हम एंड तक आ चुके हैं। अब इसकी आप वैल्यू रख दीजिए, इसकी वैल्यू रख करके देखिए कितना आएगा। तो इसकी value one plus two C one, तो one plus two upon two C zero कितना होता है, वन होता है, तो थ्री हो गई ये वैल्यू। और इसके बाद one plus two C two, one plus two C two यानी कि वन और अपॉन में टू सी वन की टू, तो मतलब कितनी हो गई थ्री बाई टू। तो आंसर कितना आ गया नाइन बाई टू। अब चार ऑप्शन आपके पास बचे हुए हैं, चार ऑप्शन में आप n equal to two put करिए और देखिए कि थ्री बाई टू कौन सा आंसर आ रहा है। जो आंसर थ्री बाई टू देगा वही करेक्ट आंसर है। ओके, तो n equal to three रख करके आप देख लीजिए, एन इक्वल टू टू रख करके आप देख लीजिए कि कौन सा आंसर मैच हो रहा है आपके आंसर के साथ। और जिस ऑप्शन में, जिस क्वेश्चन में आप ऑप्शन पुट करते हो तो पहले ऑप्शन डाल करके आंसर निकाल लिया करो, ऐसा नहीं कि दो ऑप्शन आ जाए तो आप परेशान हो जाओ। तो ऑप्शन वाले में एक थोड़ी बड़ी जिम्मेदारी होती है कि आपको पहले आंसर ट्रेस करना पड़ता है। चलिए कन्वर्जेंट एंड डाइवर्जेंट से अगला क्वेश्चन है one upon two plus one upon four plus one upon eight किस टाइप की सीरीज होगी। तो देखिए साफ साफ दिख रहा है यहाँ पर जो आर है वो कितना है, वन बाई टू है, और आर की वैल्यू वन बाई टू जो कि माइनस वन से लेके r mod of one less than होता है, r less than mod of one, तो सीरीज आपके पास कैसी होती है, कन्वर्जेंट होती है। So if r is less than one, यहाँ पे सीरीज कैसी होगी, कन्वर्जेंट होगी। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन आपके पास दिया गया है कि आपके पास सीरीज है one minus one by two plus one minus three by four plus one minus seven I eight, और आपको बताना है कि सीरीज का नेचर कैसा है। तो एक तरीका है कि देखिए या तो आप इसका एन टर्म बना करके आप एन टेंस टू इन्फिनिटी के लिए सॉल्व करें, तो एन टर्म्स बना पाना इतना मुश्किल है इस क्वेश्चन में, तो क्या करोगे देखो आप इसके सम निकालो, एक टर्म्स का सम निकाला आपने वन आया, ओके, फिर आपने दूसरे टर्म का sum one minus one by two मतलब जीरो पॉइंट फाइव, और फिर कितना आ गया प्लस वन ऐड हो गया है, ओके, तो आपने वन बाई टू यहाँ तक आया था और वन बाई टू में प्लस वन ऐड कर दिया है, तो जीरो पॉइंट फाइव में प्लस वन ऐड हो गया तो कितना हो गया वन पॉइंट फाइव, यहाँ तक आ गए हम लोग। फिर क्या करा आपने थ्री बाई फोर माइनस कर दिया आपने, तो जो हमारे पास आया था थ्री बाई टू में से थ्री बाई फोर माइनस किया तो जीरो पॉइंट सेवन फाइव। अब सीरीज का नेचर देखो, जो सीरीज है वो वन था, फिर वन पॉइंट फाइव है, फिर वन पॉइंट सेवन है। आप कितने भी टर्म्स रख लो, आपकी जो सीरीज है मैक्सिमम टू मैक्सिमम टू से लेकर के जीरो पॉइंट फाइव के बीच में ऑक्सीलेट हो रही है यहाँ पे, तो ये सीरीज जो कहलाएगी कैसी कहलाएगी, ऑसिलेटरी सीरीज कहलाएगी। तो इसका आंसर जो होना चाहिए डी है, करेक्ट आंसर इसका क्या है, डी है। अब चलिए इसके करने के एक और तरीके हैं, इसका करने का एक और तरीका है तो उस तरीके को भी देख लेते हैं। तो दो पार्ट यहाँ पे आएंगे, जैसे मान लीजिए आप इन दो दो को ले लें, इन दो दो के, तो यहाँ पर देखो पहले इन दोनों को सब्ट्रैक्ट करोगे तो कितना आएगा वन बाई टू, फिर दो को अगला one minus three by four कितना आएगा वन बाई फोर, फिर कितना आएगा वन बाई एट। इस तरीके से यदि मैं करूं तो ये मेरे पास कैसी सीरीज बन रही है, ये मेरे पास इसमें जीपी बन रही है, तो फॉर्मूला लग जाएगा A upon one minus R, तो वन अपॉन टू और one minus one upon two, तो इसकी वैल्यू कितनी जा रही है वन की तरफ जा रही है, इसकी वैल्यू कैसी जा रही है वन की तरफ। तो इस तरीके से ये कन्वर्जेंट दिखाई दे रही है, बट इतनी जल्दी मत करिए। देखिए कन्वर्जेंट के पहला केस तो आपने क्या बना लिया, कन्वर्जेंट बना लिया। कब, जब आपने दो दो टर्म अरेंज कर लिए। तो अब दूसरा तरीका देखो, अगर आप पहले टर्म को छोड़ दो और one by two minus one करो, one minus one by two, तो कितना बनेगा वन बाई टू बनेगा। अगला कितना बनेगा वन बाई फोर बनेगा। अगला देखिए फिर बन जाएगा कुछ ना कुछ इस तरीके से टर्म बन जाएंगे। और अब आप इसमें एन टर्म्स का फॉर्मूला लगा करके अगर आप इसमें मतलब one plus one by two plus one by four directly आप इन्फानाइट लिमिट का फॉर्मूला लगाइए, तो a upon one minus R, तो ए कितना है वन और वन माइनस आर मतलब वन बाई टू, तो आंसर कितना आ रहा है टू। तो ये देखिए यहाँ पे टू आ रहा है, तो मतलब आपकी जो पहली वैल्यू आई थी वो कितनी आई थी, वन आई थी इन्फानाइट, और दूसरी वैल्यू कितनी आई है टू आई है। इसका मतलब ये जो सीरीज है कैसी है, ऑसिलेटरी है बिटवीन वन टू टू, ये जो सीरीज है ऑसिलेटरी है वन टू टू। अब आइए देखते हैं कुछ ज्योमेट्रिक सीरीज के फंडे कर लेते हैं यहाँ पे। कन्वर्जेंट अगर मॉड are का मान जो है लेस देन वन है तो कैसी होगी, कन्वर्जेंट होगी। डाइवर्जेंट के लिए आर का मान ग्रेटर देन और इक्वल टू वन होगा, यस, तो याद रखिएगा डाइवर्जेंट के लिए आर का मान ग्रेटर देन और इक्वल टू वन, और ऑसिलेटरी होगी तो उसके लिए क्या होगा, आर का मान जो होगा माइनस वन के बीच में होगा। ये प्योर जीपीस के लिए है, इसको इससे मेल मत करिएगा, है ना। जब किसी सीरीज एक से अधिक मान निकले तो वो ऑसिलेटरी सीरीज होती है, यहाँ दो मान आते हैं इसलिए ये सीरीज ऑसिलेटरी। तो मतलब ऐसा नहीं है कि एक से अधिक मान निकले, फाइनाइट बाउंड्रीज के बीच में अगर सीरीज वाइब्रेट हुआ करती है तो उसको हम ऑसिलेटरी सीरीज बोला करते हैं। तो ये एक कंसेप्ट है, इसको यहाँ पे हमने डिस्कस कर दिया, ओके।
चलिए देखते हैं दोस्तों, एक और बहुत ही इजी सा क्वेश्चन है, इसको बोलते हैं हम लोग इनर प्रोडक्ट। क्या बोलते हैं इसको हम? इनर प्रोडक्ट। तो ये ए दिया, ये बी दिया और एस टाइप का प्रोडक्ट आपको दिख जाए तो इनर प्रोडक्ट। तो क्या करते हैं इसमें कॉरस्पॉन्डिंग एलिमेंट का मल्टीप्लाई करके सबको ऐड करते हैं। तो टू मल्टीप्लाई बाई वन कितना हो जाएगा? टू हो जाएगा, plus one into minus one कितना हो जाएगा? माइनस वन। फिर इसके बाद ये माइनस वन इंटू ये वन कितना हो गया? ये भी माइनस वन हो गया। एंड थ्री फाइव ज़ा कितना हो गया? फिफ्टीन। तो minus one minus one minus two और पंद्रह और दो सत्रह में से दो गए, कितना आ गया? पंद्रह। तो ये इसको कहते हैं हम लोग inner product of the matrices. तो मित्रों ये था आज का हमारा मतलब एक सेगमेंट था पूरा का पूरा, जिसमें इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को लेकर के हमने कुछ अच्छे अच्छे बेहतरीन क्वेश्चन हल किए हैं। I am sure आपको ये लेक्चर बहुत पसंद आया होगा। लेक्चर पसंद आया तो कमेंट जरूर करिएगा। हमको आपका बहुमूल्य कीमती समय देने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत, आपका दिन शुभ हो।